Hello everyone, yes this is Ankit Singh Pal and welcome to Magnet Brains Hindi medium, जहां आपको मिलता है class six to class twelfth free education, वो भी हाई क्वालिटी कंटेंट के साथ। Students, Magnet Brains Hindi medium and English medium provide कराता है आपको class six to class twelfth free education, वो भी हाई क्वालिटी कंटेंट के साथ। यही नहीं, Magnet Brains English medium भी प्रोवाइड कराता है आपको class KG to class twelfth free education, वो भी हाई क्वालिटी कंटेंट के साथ। प्यारे बच्चों, Magnet Brains Hindi medium and English medium CBSE board के साथ साथ UP board, MP board, Delhi board, bihar board and Rajasthan boards की भी क्लासेस प्रोवाइड कराता है, जिनको आप देख सकते हैं, किसी भी बोर्ड से हो चले आइए, पढ़ा देंगे। और Magnet Brains Hindi medium and English medium e notes and e books की भी फैसिलिटीज प्रोवाइड कराता है, जिनको आप अवेल कर सकते हैं। लिंक इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखी है। और सर आपको पता है यहाँ पर हम लोग पढ़ते हैं फुली ऑर्गेनाइज्ड वे में विथ डेली प्रैक्टिस क्वेश्चंस के साथ, यानी इसके बाद आपका, आपको कहीं पर भी भटकने की जरूरत नहीं है और सर टेंशन तो बिल्कुल भी नहीं लेना है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो और देखते हैं सर आज हम लोग क्या करने वाले हैं। क्योंकि जैसा कि आपको पता है हम लोग अपना पढ़ रहे थे क्लास ट्वेल्थ का, इलेवेंथ का फोर्थ चैप्टर, जिसका नाम है गति के नियम, और इसमें पढ़ेंगे आज कंप्लीट चैप्टर रिवीजन part 2। जैसा कि आपको पता है कि हम लोग कंप्लीट चैप्टर रिवीजन पार्ट 1 अपना खत्म करके हुए आए थे, आपने पढ़ भी लिया था अच्छे से, और आज हम लोग पढ़ेंगे कंप्लीट चैप्टर रिवीजन part 2। इस पूरे गति के नियम को मैंने दो पार्ट में डिवाइड किया था, जिसमें आज पूरा चैप्टर खत्म हो जाएगा। चलिए स्टार्ट करते हैं आज की क्लास। और क्लास को स्टार्ट करने से पहले स्टूडेंट्स मैं चाहूंगा कि आप सभी लोग वीडियो को लाइक कर दें, शेयर कर दें और चैनल को सब्सक्राइब भी कर दें। जो बच्चे नए हैं वो बेल आइकन को भी दबा देंगे, जिनसे नई नई नोटिफिकेशन आपको टाइम टू टाइम आपके फ़ोन पर मिलती रहे। चलिए बढ़ते हैं आगे की तरफ और देखते हैं सर आज का टॉपिक क्या है। आ, कंप्लीट चैप्टर रिवीजन part 2 में सबसे पहले हम लोग पढ़ेंगे संवेग तक हम लोगों ने पढ़ लिया था, अब पढ़ेंगे सर संवेग संरक्षण, <coughs> that is conservation of momentum. क्या सर कंजर्वेशन ऑफ मोमेंटम, जहां पर भी वर्ड आपको कंजर्वेशन मिल जाए, क्या मिल जाए, कंजर्वेशन मिल जाए, आप समझ जाना सर कंजर्वेशन का मतलब होता है ना तो वो चीज नष्ट होती है और ना ही उस चीज को उत्पन्न किया जा सकता है। मतलब कंजर्व का मतलब है कांस्टेंट रहती है, जो पहले थी वही बाद में रहेगी। यही कंजर्वेशन किसके साथ जुड़ा है सर, मोमेंटम के साथ जुड़ा है, संवेग के साथ जुड़ा है। मतलब जो संवेग पहले था वही संवेग बाद में होगा, मतलब संवेग परिवर्तित नहीं होता है, चेंज नहीं होता है पूरी घटना में। तो क्या कहा गया है कि बेटा माना दो कणों में, दो कणों के एक निकाय में जिनमें कणों के द्रव्यमान m1 व m2 तथा उनके तात्क्षणिक संवेग क्रमशः p1 व p2 हैं, गति की अवस्था में है, तब निकाय का संपूर्ण संवेग। कहा गया है कि दो द्रव्यमान हैं, एक दो पिंड हैं, एक का द्रव्यमान m1 है और दूसरे का द्रव्यमान m2 है, तथा उन दोनों द्रव्यमान का जो संवेग है वो हमने कहा कितना है कि m1 का p1 है, किसी भी क्षण, किसी भी क्षण तात्क्षणिक बोला गया है, किसी भी क्षण उनका जो द्रव्यमान है वो p1 है, m1 का संवेग p1 है तथा m2 का संवेग p2 है। क्या हम लोग संपूर्ण संवेग निकाल सकते हैं इस अवस्था का, इस पूरे निकाय का, इस पूरे सिस्टम का संपूर्ण? बिल्कुल सर, टोटल संवेग कर देते हैं तो P equals to P one plus P two. हाँ या ना, इतना समझ में आए? बिल्कुल। मानक कणों m1 व m2 पर दो बल क्रमशः F1 तथा F2 कार्यरत हैं। कहा गया है कि m1 वाले कण पर F1 force लग रहा है तथा m2 वाले कण पर F2 force लग रहा है, जिसके कारण किसी सूक्ष्म समय अंतराल डेल्टा टी, जिसमें कि delta T is tends to zero, tends to zero का मतलब है लगभग जीरो के इक्वल है, लगभग जीरो के इक्वल है, जीरो नहीं है पूरा पूरा, लगभग जीरो के इक्वल है, इसीलिए बोला सूक्ष्म समय अंतराल। ठीक है, सूक्ष्म समय अंतराल में बलों F1 व F2 द्वारा इन कणों के संवेग में किए गए परिवर्तन क्रमशः डेल्टा P1 तथा डेल्टा P2 हो, तब निकाय में संवेग में परिवर्तन। कहा गया है कि मान लेते हैं m1 कण पर F1 force लग रहा है तथा m2 कण पर F2 force लग रहा है। अब ये फोर्स जो लग रहा है वो बहुत ही सूक्ष्म समय के लिए लग रहा है, बहुत छोटे से समय अंतराल के लिए लग रहा है, जिसके कारण इनके संवेग में थोड़ा बहुत परिवर्तन आ गया। क्या कि जब m1 force पर, m1 कण पर F1 force लगा छोटे से समय अंतराल डेल्टा टी के लिए, तब उसका जो संवेग में परिवर्तन हुआ डेल्टा P1 हो गया, तथा m2 पर जो हुआ परिवर्तन वो हो गया डेल्टा P2। तब हम लोग क्या पूरे निकाय में देख सकते हैं कि सिस्टम का संवेग परिवर्तन क्या होगा, देखते हैं। इस सिद्धांत के अनुसार बाह्य बल की अनुपस्थिति में किसी निकाय का संपूर्ण संवेग संरक्षित रहता है तथा आ, समय के साथ इनमें कोई परिवर्तन नहीं होता है। तो वही बोला गया है, क्या बोला जाता है कि सर पूरे सिस्टम का जो संवेग होता है, जो क्या होता है बेटा, आ, हमारा पूरे सिस्टम का जो मोमेंटम होता है वो कैसा रहता है, कंजर्व्ड रहता है, बदलता नहीं है, जो पहले था वही बाद में होता है। हाँ या ना? चलिए सर बढ़ते हैं आगे की तरफ। तो देखते हैं अब हम लोग संवेग संरक्षण के नियम से क्या देखेंगे बेटा, हम लोग देखेंगे न्यूटन के तृतीय नियम की उत्पत्ति देखेंगे। क्या देखेंगे? संवेग संरक्षण के नियम से न्यूटन की तृतीय, तृतीय नियम की उत्पत्ति देखेंगे। सर तृतीय नियम कहता क्या है? सर तृतीय नियम कहता है, न्यूटन का थर्ड लॉ कहता है कि every action there is equal and opposite reaction. क्या कहता है कि हर एक क्रिया का प्रतिक्रिया बल होता है, लेकिन परिमाण में इक्वल होता है दोनों क्रिया प्रतिक्रिया बल, लेकिन दिशा में विपरीत होते हैं। कैसे होते हैं? दिशा में विपरीत होते हैं। आइए अब हम लोग संवेग संरक्षण के नियम से क्या देखेंगे, तृतीय नियम को प्रूफ करेंगे। चलिए मान लेते हैं कि जब दो पिंड आपस में टकराते हैं तो टकराते समय वे एक दूसरे पर बल आरोपित करते हैं। माना कि पहले पिंड पर आरोपित बल F12 तथा दूसरे पर आरोपित बल F21 है। हमने कहा कि दो पिंड है सर, दो पिंड बना लेते हैं। एक पिंड ये है ओके सर, और दूसरा पिंड हमारा ये है, ठीक है। ये दो पिंड हैं, एक का द्रव्यमान मैंने नाम दिया m1, क्या नाम दिया, एक m1 है, एक m1 है और एक क्या है सर, m2 है। अब ये दोनों की टक्कर होती है, क्या होती है, इन दोनों की टक्कर होती है। सर जब टक्कर होगी, इन दोनों की टक्कर होगी तो कहीं ना कहीं m1 भी m2 पर फोर्स लगाएगा और m2 भी m1 पर फोर्स लगाएगा। हमने कहा, हमने कहा सर m1 की जब टक्कर हुई तो force on 1 due to 2, कि इस पर कितना फोर्स लगा कि 1 ने फोर्स कितना लगाया, फोर्स ऑन 1, 1 के कारण फोर्स लगा, किसके 1 पर फोर्स लगा, किसके कारण, 2 के कारण। और यहीं पर इस वाले पर क्या होगा, तो हम लोग क्या बोलेंगे कि force on 2 due to 1, कि सर दूसरे पर फोर्स लग रहा है किसके कारण, 1 के कारण। तो वही बोला गया, क्या बोला है कि टक्कर के समय हमने क्या कहा कि माना कि पहले पिंड पर आरोपित बल कितना है, पहले वाले पिंड पर है F one one, F one two, that is force on 1 due to 2, ठीक है, तथा दूसरे पिंड पर जो बल लग रहा है force on 2 due to 1, that is दूसरे पर बल लग रहा है पहले के कारण, ठीक है सर। माना कि इन बलों के कारण पहले पिंड में संवेग परिवर्तन डेल्टा पी वन है तथा दूसरे में संवेग परिवर्तन डेल्टा पी टू है। यदि दोनों पिंड टी समय अंतराल तक एक दूसरे के समय में साथ रहते हैं, संपर्क में रहते हैं, तब सूत्र में आवेग इक्वल्स टू संवेग परिवर्तन के अनुसार कहा गया है कि इस समय छोटे से समय अंतराल में, अ, जो पहले वाले पिंड का जो परिवर्तन है संवेग परिवर्तन डेल्टा पी है तथा दूसरे वाले का संवेग परिवर्तन डेल्टा, अ, डेल्टा पी टू है। समझ में आया इतना? तब हम लोग निकालते हैं बेटा, हम लोगों ने एक चीज पढ़ा था, क्या पढ़ा था सर, कि जो, अ, आवेग होता है वो किसके इक्वल होता है, संवेग परिवर्तन के इक्वल होता है। क्या पढ़ा था हम लोगों ने सर कि आवेग जो होता है वो हमारा संवेग परिवर्तन के इक्वल होता है, that is J equals to delta P. हाँ या ना सर? बिल्कुल सर। जे, अब हम लोग क्या करेंगे, अब इसको इस फॉर्म में लिख लेते हैं, एफ वन और एफ टू के फॉर्म में लिख लेते हैं। जे इक्वल्स टू क्या था, फोर्स का अगर मल्टीप्लाई अगर समय के साथ करा दिया जाए तो उसको आवेग कहते थे। अब लिखते हैं सर क्या कि force on 1 due to 2 into delta T, हाँ या ना? बिल्कुल सर, ठीक है। इक्वल्स टू क्या आ जाएगा, डेल्टा पी वन, पहले वाले के लिए आ गया। ऐसे ही सेम हम लोग दूसरे वाले के लिए भी लिख सकते हैं, बिल्कुल सर। क्या लिखेंगे, force on, force on 2 due to 1 into delta T equals to क्या आ जाएगा, डेल्टा पी टू। समझ में आया? हाँ या ना बेटा? ये क्या आ गया, दोनों के अकॉर्डिंग हमारा आ गया, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, इसको प्रूफ करेंगे कि सर दोनों पर इक्वल एंड अपोजिट फोर्स लग रहे हैं, क्रिया प्रतिक्रिया बल लग रहा है। कैसे करेंगे, आइए जरा देखते हैं। हमें पता है बेटा संवेग, इसको इरेज कर दें, हमें क्या पता है कि संवेग जो रहता है पूरे सिस्टम का कैसा रहता है, कंजर्व्ड रहता है। टकराते समय दोनों पिंड एक ही संयुक्त पिंड के दो भाग माने जा सकते हैं तथा इस संयुक्त पिंड पर कोई बाहरी बल बाहरी बल नहीं लग रहा है। अतः न्यूटन के द्वितीय नियम के अनुसार संयुक्त पिंड के परिवर्तन संवेग में परिवर्तन नहीं होगा। मान लेते हैं पूरा कंजर्व्ड है तो नेट संवेग कैसा रहेगा, शून्य रहेगा। तो हम दोनों को ऐड करके शून्य कर देते हैं। जैसे ही दोनों को ऐड करके शून्य करते हैं, जरा इधर देखना, तो सर हम लोग बोलेंगे कि delta P one plus delta P two equals to zero है। बेटा डेल्टा पी वन की वैल्यू सर कितनी है, force F force on one due to two into delta T plus का साइन लगाएंगे। <coughs> क्या बोलेंगे, force on two due to one into delta T equals to शून्य। यहां तक समझ में आए? बिल्कुल बेटा डेल्टा टी को कॉमन निकाल लेंगे, डेल्टा टी को कॉमन निकाल लेंगे। जैसे ही डेल्टा टी को कॉमन निकालेंगे अंदर क्या बचेगा sir, force on one due to two plus force on two due to one equals to शून्य। यहां तक समझ में आया? बिल्कुल बेटा डेल्टा टी को उधर की तरफ भेज देंगे तो ये आ जाएगा force on one due to two plus force on two due to one equals to zero. सही है क्या? ठीक है। अब इस force on two due to one को उधर की तरफ भेजेंगे तो क्या आ जाएगा, force on one due to two equals to minus का force on two due to one. बेटा यहां से आप लोग देख सकते हो, क्या देख सकते हो कि, कि सर क्या हुआ कि हमने यहां से पता चल रहा है कि दोनों बल बराबर हैं, लेकिन ए-, एक बल दूसरे वाले बल के आगे माइनस का साइन आ रहा है सर। इसका मतलब है कि सर बल तो दोनों बराबर हैं लेकिन दिशा में विपरीत है। मतलब यही क्या कहलाता है सर, न्यूटन का तृतीय नियम कहलाता है। तो वही बोला है अर्थात पहले पिंड पर दूसरे पिंड द्वारा लगाया गया बल दूसरे पिंड पर पहले पिंड द्वारा लगाए गए बल के बराबर है तथा विपरीत दिशा में है। यही न्यूटन का तृतीय नियम कहलाता है। तो जल्दी से ले लेंगे स्क्रीनशॉट इसका और फिर बढ़ते हैं हम लोग आगे की तरफ। जल्दी से लीजिए स्क्रीनशॉट इसका। ले लिया क्या स्क्रीनशॉट? ओके बेटा, चलिए बढ़ते हैं आगे की तरफ और देखते हैं सर, करते हैं ऑल क्लियर और बढ़ते हैं आगे की तरफ। देखिए बेटा अब क्या कहा गया है, अब हम लोग पढ़ेंगे सर किसी पिंड का लिफ्ट में भार, that is weight of a body in a lift. क्या देखेंगे कि हमारा अगर हम लोग किसी एक लिफ्ट में खड़े हैं, किस में खड़े हैं, लिफ्ट में खड़े हैं, तब हमारी लिफ्ट अगर ऊपर जाती है तब क्या हमारा भार बढ़ जाता है या फिर घट जाता है। जब हम लोग लिफ्ट से नीचे की तरफ आते हैं तब हमारा भार बढ़ता है या फिर घटता है। या फिर जब किसी लिफ्ट के तीन केस करेंगे, लिफ्ट से जब ऊपर गए हैं, ऊपर से जब नीचे आ रहे हैं तो अचानक लिफ्ट में खराबी आ गई और रस्सी टूट गई और एकदम से बेटा एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी से एकदम से फ्री फॉल हम लोग नीचे की तरफ आ रहे हैं, तब हमारी वेट बॉडी का जो भार होगा, वेट क्या होगा। आइए तीनों केस करते हैं। सबसे पहले पढ़ते हैं क्या कहा गया है कि, कि किसी पिंड का लिफ्ट में भार, that is weight of a body in a lift. प्रत्येक पृथ्वी प्रत्येक पिंड को अपनी ओर आकर्षित करती है। पृथ्वी द्वारा पिंड पर आरोपित आकर्षण बल को गुरुत्वीय बल कहते हैं। यदि पिंड का द्रव्यमान m हो तो उस पर गुरुत्वीय बल mg होगा। इस गुरुत्वीय बल के कारण पिंड उस तल को जिस पर वह दिस, स्थित है दबाता है। पिंड द्वारा तल पर आरोपित बल को पिंड का भार कहते हैं। समानता पिंड का भार गुरुत्वीय बल के बराबर होता है, that is W equals to M G. परंतु यदि पिंड किसी ऐसे तल पर स्थित है जो त्वरित गति से ऊपर या नीचे चल रहा है, तब पिंड द्वारा तल पर आरोपित बल अर्थात पिंड का भार W बदल जाता है। कहा गया है कि एक्चुअल का पिंड का भार, हम लोग अपना वेट कैसे नापते हैं, तो हम लोग अपना वेट नापते हैं रिएक्शन फोर्स की मदद से। किसकी मदद से नापते हैं? प्रतिक्रिया बल की मदद से। कि मान लेते हैं कि ये हमारा एक सरफेस है, क्या है प्यारे बच्चों, एक सरफेस है, और इस सरफेस पर कोई एक बजनीला बॉक्स मैंने रख दिया, तो क्या होगा, ये बॉक्स, इस बॉक्स का द्रव्यमान मान लेते हैं m है, तो नीचे की तरफ अर्थ, अर्थ सभी ऑब्जेक्ट को, पृथ्वी, जितने भी पृथ्वी के ऊपर ऑब्जेक्ट हैं उन सभी ऑब्जेक्ट को पृथ्वी अपने केंद्र की तरफ खींचती है। क्या करती है? केंद्र की तरफ खींचती है। तो इस द्रव्यमान को भी पृथ्वी अपने केंद्र की तरफ खींचेगी तो फोर्स नीचे की तरफ लगेगा, mg फोर्स। अब जितना फोर्स ये गुटका, ये बॉक्स पृथ्वी पर लगा रहा है, कहीं ना कहीं अर्थ भी इस बॉक्स पर उतना ही फोर्स लगाएगा, हाँ या ना? तो ऊपर की तरफ एक फोर्स लगेगा जिसको हम लोग बोलते हैं प्रतिक्रिया बल, रिएक्शन फोर्स। अब कहीं ना कहीं यही रिएक्शन फोर्स हमको क्या बताएगा सर, यही रिएक्शन फोर्स हमको वेट बताएगा। क्या बताएगा? वेट, भार बताएगा। मतलब यदि ये चीज ज्यादा होगी, अब समझो आप लोग वजन कराने जाते हो, ठीक है, वेटिंग मशीन क्या बताती है? वेटिंग मशीन रिएक्शन फोर्स बताती है। क्या बताती है? Reaction force. अब जो इंसान भारी होता है वो ज़्यादा फोर्स लगाएगा नीचे की तरफ, हाँ या ना? उसी के अकॉर्डिंग नीचे से ऊपर की तरफ एक उतना ही विपरीत दिशा में एक और बल लगेगा, ठीक। तो और अगर कोई हल्का इंसान है तो वो उसका कम रिएक्शन फोर्स होगा। तो यही कारण है कि हमारा जो प्रतिक्रिया बल होता है वही हमें क्या बताता है, बॉडी का भार बताता है, ठीक है। अब यदि कोई चीज किसी त्वरित गति से ऊपर या नीचे जा रही है तब उसका भार बदल जाता है। देखते हैं सर उसका भार कैसे बदलता है, देखते हैं। चलिए बढ़ते हैं हम इसको, हम लोग करते हैं नेक्स्ट स्लाइड पर, ब्लैंक स्लाइड पर करते हैं, ठीक है। ठीक, चलिए देखते हैं बेटा। मान लेते हैं हमारा कोई एक, आ, एक पिंड है, एक हमारी लिफ्ट है, लिफ्ट का ये सरफेस है, और इस सरफेस पर हमने एक लड़के को खड़ा कर दिया। किसको खड़ा कर दिया? एक सर, आ, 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 सर गंदी बात, ऐसे नहीं, ऐसे नहीं, ऐसे ऐसे, एक लड़के को खड़ा कर दिया, ठीक है सर, ठीक है। इस लड़के का द्रव्यमान मान लेते हैं प्यारे बच्चों m है। कितना है इस लड़के का द्रव्यमान? M है। तो नीचे की तरफ ये mg फोर्स लगाएगा, बिल्कुल सही बात है। और सर ये ऊपर की तरफ क्या लगेगा, इस पर एक रिएक्शन फोर्स लगेगा, ठीक है सर, लगेगा रिएक्शन फोर्स, ठीक।
अब मान लेते हैं इसके तीन केस करते हैं। कितने केस करते हैं? तीन केस करते हैं, ठीक है। तो पहला केस, केस कौन सा करते हैं सर? पहला केस कि लिफ्ट हमारी ऊपर की तरफ जा रही है ए एक्सेलरेशन से। क्या कि ए एक्सेलरेशन से हमारी लिफ्ट हम लोग इसमें बैठा दिया, अब ये लिफ्ट ऊपर की तरफ जा रही है ए एक्सेलरेशन से, तब देखते हैं इसका भार बढ़ता है या फिर घटता है। तो केस पहला क्या बोलेंगे? केस फर्स्ट क्या बोलेंगे हम लोग कि लिफ्ट हमारी ऊपर की तरफ जा रही है। जब ऊपर की तरफ जाएगी तो क्या होगा, हम लोग यूज करेंगे न्यूटन के प्रथम नियम को। किसको यूज करेंगे प्यारे बच्चों? न्यूटन के प्रथम नियम को। तो बोलेंगे according to Newton second law को यूज करेंगे बेटा, F equals to M A को, ठीक है। तो न्यूटन का सेकेंड लॉ क्या होता है कि sir F equals to F net equals to M A, हाँ या ना? जरा इसी को फॉर्मूला लगाते हैं कि एफ नेट को इक्वल करते हैं एम ए के, क्योंकि इसका द्रव्यमान एम है, ए त्वरण से ऊपर की तरफ जा रहा है तो इस पर फोर्स लगेगा, हाँ या ना। देखते हैं सर कुल बल इस पर कितना लग रहा है, चलिए देखते हैं जरा। देखिए बेटा, अब ये मैंने कहा, अब ये पॉइंट कर लेना, इसको लिख लेना कि जो फोर्सेस त्वरण के डायरेक्शन में होंगे, क्या सर, जो फोर्स त्वरण के दिशा में होंगे उन फोर्सेस को हम लोग पॉजिटिव लेंगे, और जो फोर्स त्वरण के अपोजिट डायरेक्शन में होंगे उनको हम लोग निगेटिव लेंगे, हाँ या ना? ओके सर, ठीक है। तो देखो एक्सेलरेशन ऊपर की तरफ हो रहा है और रिएक्शन फोर्स कैसे लग रहा है, ऊपर की तरफ लग रहा है, मतलब सर रिएक्शन फोर्स कैसा लेंगे हम, पॉजिटिव लेंगे, रिएक्शन फोर्स के आगे प्लस लगा देंगे। अब एक्सेलरेशन ऊपर की तरफ हो रहा है लेकिन एमजी फोर्स नीचे की तरफ लग रहा है, तो सर एमजी को कैसा लेंगे सर, नेगेटिव लेंगे, तो माइनस लगा देंगे एमजी के आगे, इक्वल्स टू क्या कर देंगे, एम। समझ में आया? बिल्कुल सर। यहां से क्या करेंगे, हमें सर आर निकालना है तो एम जी को उधर भेज दो, तो क्या आ जाएगा M A plus M G. बेटा यहां से एम कॉमन निकाल आएगा तो क्या आ जाएगा एम ए प्लस जी। समझ में आया? हाँ या ना? बिल्कुल बेटा, इसको कर देते हैं डब्बे में बंद। तो यहां से आपको एक चीज समझ में आई होगी कि सर रिएक्शन फोर्स में देख रहे हो एक्सेलरेशन से तो ऊपर जा रहा था, लेकिन उस एक्सेलरेशन में जी भी ऐड हो गया। क्या ऐड हो गया? एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी भी ऐड हो गई। अब कोई चीज जब जुड़ जाती है तो बताना रिएक्शन फोर्स बढ़ेगा या फिर घटेगा? सर बढ़ जाएगा। और आपको पता है कि रिएक्शन फोर्स ही हमको क्या बताता है बेटा, वेट बताता है। तो हम लोग क्या ऐसे नहीं लिख सकते हैं कि सर कि W equals to M A plus G. समझ में आया? इसका कहने का मतलब क्या है सर कि त्वरण में एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी भी ऐड हो गई है। इसका मतलब जब भी कोई बॉडी ए एक्सेलरेशन से ऊपर की तरफ जाएगा तब उसका भार बढ़ जाएगा। तो लिख देते हैं कि ऊपर तरफ जाने पर, ऊपर ए त्वरण से, ए त्वरण से जाने पर बॉडी का भार बढ़ जाता है, बढ़ जाता है। समझ में आया? कोई दिक्कत परेशानी सर नहीं होगी। अब हम लोग बात करते हैं सर दूसरा केस देखते हैं। कौन सा देखते हैं? दूसरा केस देखते हैं। जब हमारी लिफ्ट ए त्वरण से नीचे की तरफ आती है, कैसे कैसी आती है? ए त्वरण से नीचे। इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए फिर, क्योंकि मैं डायग्राम में थोड़ा परिवर्तन करूंगा। ले लिया, ओके। देखिए क्या कि अब हमारी बॉडी, अब हमारी बॉडी मान लेते हैं कि ए एक्सेलरेशन से, किससे बेटा? ए एक्सेलरेशन से नीचे की तरफ आ रही है। कैसी आ रही है? नीचे की तरफ आ रही है, ठीक है। तो अब देखते हैं सर ए एक्सेलरेशन से अगर हमारी बॉडी नीचे की तरफ आ रही है तब क्या होगा। चलिए केस टू, केस टू, ठीक है, देखते हैं सर जब हमारी बॉडी ए एक्सेलरेशन से नीचे की तरफ आएगी तब क्या होगा। दोबारा से हम लगाएंगे सर अकॉर्डिंग टू न्यूटन का दूसरा नियम लगाते हैं बेटा, अकॉर्डिंग टू न्यूटन का दूसरा नियम। देखिए जरा, अकॉर्डिंग टू Newton's second law, वही लगाएंगे क्या सर कि F equals to F net equals to M A, बिल्कुल सर। और हम लोग दोबारा से करेंगे कि जो फोर्सेस त्वरण के डायरेक्शन में होंगे उसको पॉजिटिव लेंगे और जो फोर्सेस त्वरण के अपोजिट डायरेक्शन में होंगे उसको क्या लेंगे बेटा, निगेटिव लेंगे। तो देखिए त्वरण नीचे की तरफ हो रहा है और mg भी नीचे के ही तरफ है, मतलब mg अब कैसा होगा, पॉजिटिव होगा। तो यहां पर लिख देते हैं mg पॉजिटिव है, ठीक है बेटा। अब रिएक्शन फोर्स ऊपर की तरफ लग रहा है लेकिन त्वरण नीचे की तरफ हो रहा है, मतलब निगेटिव आएगा। रिएक्शन फोर्स कैसा आएगा, negative, equals to M A. हमें सर आर निकालना है तो आर को उधर भेज देते हैं, इसको इधर ले आते हैं, तो क्या हो जाएगा M G minus M A. यहाँ से देखना बेटा आर कॉमन निकाल लेना, तो क्या आ जाएगा, इसको थोड़ा छोटा छोटा लिखते हैं क्योंकि अभी हम लोगों को बेटा एक मिनट एक मिनट रुकना, बहुत छोटा छोटा लिखते हैं, इसी पेज पे सारे कुछ आ जाए तो वही करते हैं। क्या सर कि M G minus R equals to M A, that is R equals to M A minus M G, ठीक है। यहां से क्या करेंगे बेटा, ए माइनस जी, ठीक है। ये हमारा आ गया रिएक्शन फोर्स हमारा आ गया। तो आप लोग देख रहे होंगे कि सर एक्सेलरेशन में से जी घट रहा है, जी घट रहा है, acceleration due to gravity minus हो रही है, और अगर माइनस हो रही है तो रिएक्शन फोर्स कम होगा या ज़्यादा, सर कम हो जाएगा। और आपको पता है कि रिएक्शन फोर्स ही क्या बताता है बेटा, वेट बताता है। तो हम लोग बोलेंगे कि sir W equals to M A minus G. कहीं ना कहीं हम लोग क्या बोलेंगे सर, इसका तात्पर्य ये है कि हमारा भार जब कोई भी बॉडी लिफ्ट से नीचे की तरफ आती है तो उसका भार घट जाता है। तो क्या लिखोगे कि नीचे ए त्वरण से लिख देते हैं बेटा, कि लिफ्ट से लिफ्ट से नीचे ए त्वरण से आने पर आने पर बॉडी का भार बॉडी का भार घट जाता है। समझ में आया? कोई दिक्कत परेशानी सर नहीं होगी, हाँ या ना? ठीक है। अब सर तीसरा केस करेंगे। कौन सा केस करेंगे? तीसरा केस करेंगे। सर तीसरे केस में क्या होगा कि बॉडी लिफ्ट नीचे आई, फिर नीचे से फिर ऊपर चली गई। अब ऊपर से जब नीचे आ रही थी तो क्या हुआ, रस्सी टूट गई, रस्सी जो टूट गई। जैसे ही रस्सी टूटेगी अब क्या होगा, अब जो ए एक्सेलरेशन से नीचे आ रही थी, अब वो ए एक्सेलरेशन किसमें कन्वर्ट हो जाएगा बेटा, जी में कन्वर्ट हो जाएगा। हाँ या ना? ठीक है, क्योंकि पहले तो धीरे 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 आ रही थी, लेकिन अब क्या होगा, वो एकदम से रस्सी टूट गई। तो जैसे अगर मैं ये पेन पकड़े हूं और इसको अगर छोड़ दूं तो ये किस नीचे, किस एक्सेलरेशन से नीचे आएगा, acceleration due to gravity that is 10 metre per second square या फिर 9.8 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर से नीचे आएगा। तो हम लोग क्या कहेंगे कि सर केस तीसरा, क्या बोलेंगे, केस थर्ड। केस थर्ड क्या होगी, व्हेन लिफ्ट, लिफ्ट की रस्सी टूट जाती है। ठीक है, जब लिफ्ट की रस्सी टूट जाएगी तो क्या बोलोगे कि जो एक्सेलरेशन है वो किसके इक्वल हो जाएगा, जी के इक्वल हो जाएगा। तो आ तो नीचे ही रही है, तो यही वाला फॉर्मूला देख लो, तो क्या आ जाएगा sir, W equals to M A minus G, A minus G. अब सर जी की ए की जगह क्या रख देंगे, जी रख देंगे, तो सर जी में से जी कटेगा, क्या करेगा, जीरो आ जाएगा। तो लिखेंगे कि W equals to M G minus G, और सर जी में से जी कटेगा, क्या बचेगा, शून्य। इसका मतलब है जब आप, जब आप लिफ्ट से एकदम से रस्सी टूट जाए और एकदम से नीचे आओ, फ्री फॉल बॉडी हो, उस समय आपका बॉडी का वेट कैसा हो जाएगा, शून्य हो जाएगा। आपको लगेगा कि आपकी बॉडी बिल्कुल ही हवा में तैर रही है, शून्य हो गई आपकी बॉडी। हाँ या ना, आपकी बॉडी का भार कैसा हो गया, जीरो हो गया। जल्दी से समझ में आया, सारे केसेस समझ में आए, 1 2 3। जल्दी से स्क्रीनशॉट ले लीजिए और फिर बढ़ते हैं हम लोग आगे की तरफ। जल्दी से लीजिए स्क्रीनशॉट इसका। ओके बेटा, तो ले लिया स्क्रीनशॉट। चलिए बढ़ते हैं आगे, आ, आगे की तरफ और इसको, इसको करते हैं ऑल क्लियर और देखते हैं सर अगला क्या कह रहा है। अब हम लोग पढ़ेंगे कि किसी कण की साम्यावस्था, that is equilibrium of a particle. क्या कि कोई पार्टिकल है और वो पार्टिकल देखेंगे, उस पार्टिकल पर जो फोर्सेस लग रहे हैं वो हमेशा फोर्सेस कैसे लग रहे होते हैं, इक्वल एंड अपोजिट, मतलब इक्वल लगते हैं। नेट फोर्स देखेंगे कि हमारे कोई पार्टिकल, जैसे मैं हूं, मुझे कोई 10 न्यूटन से इधर से कोई खींच रहा हो, 10 न्यूटन से इधर ही खींच रहा है, मतलब मेरे ऊपर नेट फोर्स कितना लग रहा है, शून्य लग रहा है। मतलब मेरे ऊपर जो बल लग रहे हैं वो स-, आ, संतुलित लग रहे हैं, बैलेंस्ड लग रहे हैं, इक्विलिब्रियम में लग रहे हैं। तो अब हम लोग इसी को पढ़ेंगे, हाँ या ना। क्या पढ़ेंगे कि इक्विलिब्रियम ऑफ ए पार्टिकल, किसी कण की साम्यावस्था।
ठीक, और इसी को प्रूव करेंगे, इसी को देखेंगे कि कैसे हम लोग प्रूव कर सकते हैं न्यूटन का द्वितीय नियम इसी की तरह। क्या एवरी एक्शन देयर, तृतीय नियम थर्ड लॉ देख देंगे कि every action there is equal and opposite reaction. तो जल्दी से इसका स्क्रीनशॉट ले लेंगे आप सभी लोग, फिर इसको पढ़ते हैं। ठीक है, जल्दी से लीजिए स्क्रीनशॉट इसका। ओके स्टूडेंट्स, तो ले लिया स्क्रीनशॉट। चलिए बढ़ते हैं आगे की तरफ और हम लोग देखते हैं क्या कि किसी कण की साम्यावस्था, इक्विलिब्रियम ऑफ ए पार्टिकल, कि यांत्रिकी में किसी कण की साम्यावस्था का उल्लेख उन स्थितियों के लिए किया जाता है जिनमें कण पर नेट वह बल शून्य हो। प्रथम नियम के अनुसार इसका यह अर्थ है कि या तो कोई कण विराम में हो अथवा कोई समान गति से हो, समान गति में हो। यदि किसी कण पर दो बल F1 तथा F2 कार्यरत हैं तो साम्यावस्था के लिए आवश्यक है कि F equals to minus F two होना चाहिए। ये क्या कह रहा है सर? साम्यावस्था का मतलब होता क्या है? इक्विलिब्रियम का मतलब, इक्विलिब्रियम का मतलब होता है कि इक्वल, इक्विलिब्रियम का मतलब क्या होता है? इक्वल, इक्वल एंड अपोजिट। जैसे मैं हूं, मान लेता मैं ऐसा खड़ा हूं तो मुझे कोई 10 न्यूटन से इधर की तरफ खींच रहा है और ठीक 10 न्यूटन से मुझे इधर की तरफ खींच रहा है। अब मेरे ऊपर नेट फोर्स कितना लग रहा है? जीरो। क्यों बेटा? ये 10 न्यूटन से इस डायरेक्शन में खींच रहा है, ईस्ट डायरेक्शन में, और कोई दूसरा लड़का है वो मुझे 10 न्यूटन से वेस्ट डायरेक्शन में खींच रहा है। तो मेरे ऊपर जो नेट बल लग रहा है वो कैसा लग रहा है? शून्य लग रहा है। क्यों? क्योंकि दोनों फोर्सेस परिमाण में समान है लेकिन दिशा में विपरीत हैं। इक्विलिब्रियम का मतलब यह होता है कि सारे फोर्सेस कैसे लगते हैं? बैलेंस लगते हैं, अनबैलेंस फोर्स नहीं लगते हैं। मतलब प्रथम नियम के अनुसार हम लोग कह सकते हैं कि या तो कोई कोई चीज, कोई वस्तु विराम में है तो वह विराम में ही रहेगी, मतलब रुकी हुई है तो रुकी हुई रहेगी। यदि कोई चीज एक समान वेग से चल रही है, एक समान चाल से चल रही है तो वो एक समान चाल से ही चलती रहनी चाहिए। तो ये जो प्रथम नियम है वो किसके अंडर आता है? कहीं ना कहीं साम्यावस्था के अंदर आता है। हाँ या ना? चलिए मान लेते हैं कि दो दो हमारे जैसे वही अभी हमने दिखाया है कि कोई मुझे एक तरफ 10 न्यूटन से खींच रहा है, कोई इधर 10 न्यूटन से खींच रहा है, परिमाण में सेम है लेकिन दिशा विपरीत है, जिसके कारण हम लोग बोल सकते हैं कि F1 one equals to minus का F2, जैसा आपने डायग्राम में दिख रहा है। F1 force इस डायरेक्शन में लग रहा है, F2 force कुछ इस डायरेक्शन में लग रहा है। कोई दिक्कत परेशानी हाँ या ना? नहीं बेटा। चलिए अगर अब हमने कहा कि सर तीन फोर्सेस लग रहे हैं, जैसे यहां पर दिख रहा है कि F1 इस डायरेक्शन में, F2 इस डायरेक्शन में और F3 नीचे की तरफ, किसी कण पर तीन बल लग रहे हैं, तब सर तीन बल को हम लोग सॉल्व कर सकते हैं, रिजॉल्व कर सकते हैं। किसकी मदद से? सर हम लोग कर सकते हैं triangular law of vector addition की मदद से। हम लोगों ने पढ़ा है सदिश वाले चैप्टर में, क्या पढ़ा है सर कि हेड से हेड मिला, टेल से टेल मिला, याद है ना? तो वैसे हम लोग कर सकते हैं। चलो देखते हैं कि अर्थात कण पर कार्यरत दोनों बल समान एवं विपरीत हो, होने चाहिए। तीन संगामी बलों F1, F2 तथा F3 के अधीन साम्यावस्था अथवा संतुलन के लिए इन तीनों बलों का सदिश योग शून्य होना चाहिए। कहा गया है कि अगर तीन बल लग रहा है, मतलब आप ये समझ लो कि साम्यावस्था हो तो आपको ये दिखाना है कि नेट बल जो होगा, नेट फोर्स होगा, वो शून्य होगा। क्या होगा? शून्य होगा। तो ये तीन फोर्सेस हैं, तो आपको क्या करना है, तीनों फोर्स को जब ऐड करोगे तो नेट फोर्स कितना होगा? शून्य होगा। तो F one plus F two plus F three equals to zero. तो बेटा यही क्या कहलाता है, ये कहलाता है हमारा किसी कण में साम्यावस्था। और कहीं ना कहीं ये किस किस पर आधारित है, ये सर न्यूटन के फर्स्ट नियम पर आधारित है, क्योंकि न्यूटन का प्रथम नियम कहता है कि यदि कोई ऑब्जेक्ट चल रहा है तो वो चलता रहेगा, यदि कोई ऑब्जेक्ट रुका हुआ है तो वो रुका रहेगा जब तक उस पर कोई बाहरी बल ना लगाया जाए। मतलब चल रहा है तो चलता रहेगा, मतलब नेट फोर्स है वो शून्य है, कोई फोर्स बाहरी फोर्स नहीं लग रहा है। कोई ऑब्जेक्ट रुका है तो वो रुका रहेगा, मतलब नेट फोर्स शून्य है, कोई बाहरी फोर्स नहीं लग रहा है। यही मतलब है कि कितने भी फोर्स हो आप तीनों का सदिश योग करो, वो किसके इक्वल आना चाहिए, शून्य के इक्वल होगा हमेशा। समझ में आए कब होगा, जब चीज हमारी साम्यावस्था में हो, बैलेंस फोर्स में हो। हाँ या ना? चलिए सर बढ़ते हैं हम लोग आगे की तरफ और आशा करते हैं कि इतना आपको बहुत अच्छे से समझ में आया होगा। देखिए आगे क्या कह रहा है कि दूसरे शब्दों में बलों के समांतर चतुर्भुज नियम द्वारा प्राप्त किन्हीं दो बलों, मान लीजिए F1 तथा F2 का परिणामी तीसरे बल F3 के समान एवं विपरीत होना चाहिए। चित्र, चित्र में दे रखा है। चित्र के अनुसार साम्यावस्था में तीनों बलों को किसी त्रिभुज की भुजाओं जिस पर चक्रीय क्रम में सदिश तीर बनाए हों द्वारा निरूपित किया जा सकता है। इस परिणाम का व्यापीकरण बलों की किसी भी संख्या के लिए किया जा सकता है। आरोपित बलों F1, F2, F3 dash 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 F1 के अधीन कोई कण साम्यावस्था में होगा यदि उन बलों को n भुजाओं के बंद चक्रीय बहुभुज की भुजाओं द्वारा निरूपित किया जा सकता है। हमने कहा है कि अगर कोई दो हैं, दो फोर्सेस हैं, तो इन दो फोर्सेस को कैसे किया जा सकता है, चतुर्भुज के नियम से। तीन है तो उसको ट्रायंगुलर के नियम से, और अगर बहुत सारे हैं तो उसको हम लोग कैसे कर सकते हैं, बहुभुज के नियम से कर सकते हैं। बहुभुज का नियम क्या होता है, दो वेक्टर को सॉल्व करो, तीसरे के साथ ऐड कर दो, फिर जो रिजल्ट आया फिर उनको उसके नेक्स्ट के साथ ऐड कर दो। तो ऐसे हम लोग ऐड कर सकते हैं, जोड़ सकते हैं, उसको सॉल्व कर सकते हैं। और सॉल्व करने के बाद आपको पता है परिणामी एफ नेट कैसा आना चाहिए, शून्य आना चाहिए। चलिए बढ़ते हैं आगे की तरफ। अगर इसका स्क्रीनशॉट लेना है सर, उसका तो ले लिया था, जरा इसका भी स्क्रीनशॉट ले लीजिए और फिर बढ़ते हैं सर नेक्स्ट की तरफ। देखते हैं सर अगला क्या कह रहा है आपसे। चलिए तो हमने कहा सब ऐड करके क्या आना चाहिए, शून्य आना चाहिए। तो कहा गया है कि F one X plus F two X plus F three X equals to zero.
F one Y X axis का हो गया, वाई एक्सिस का हो गया, जेड तीनों एक्सिस का, F Y X, F one Y plus F two Y plus F three Y equals to शून्य और F one Z plus F two Z plus F three Z equals to शून्य। हमने क्या किया, तीनों को ही ऐड कर दिया और तीनों को ऐड करने के बाद परिणामी कैसा आना चाहिए, शून्य आना चाहिए। कोई दिक्कत परेशानी नहीं होगी। चलिए अब पढ़ते हैं हम लोग यांत्रिकी में सामान्य बल। क्या पढ़ेंगे बेटा, Common forces in mechanism. Sir common forces जी क्या होता है बेटा? क्या होता है कि हमारे मैकेनिज्म में, यांत्रिकी में बहुत सारे बल होते हैं, उनमें से एक बल होता है घर्षण बल। क्या होता है? घर्षण बल, फ्रिक्शन फोर्स, जिसकी मदद से हम लोग चल पाते हैं, बहुत सारे काम कर पाते हैं। तो आज हम लोग उन कॉमन फोर्सेस में क्या पढ़ेंगे, फ्रिक्शन फोर्स को पढ़ेंगे और उसके कई सारे डेरिवेशन करेंगे। चलिए पढ़ते हैं। कहा गया है कि यांत्रिकियों में हमारा सामना कई प्रकार के बलों से होता है। वास्तव में गुरुत्वाकर्षण बल सर्वव्यापक है। सबसे सबसे यूनिवर्सल कौन सा है, यूनिवर्सल लॉ कौन सा है? ग्रेविटेशनल को यूनिवर्सल लॉ बोला जाता है। क्या बोला जाता है? यूनिवर्सल ग्रेविटेशनल लॉ, जो कि न्यूटन ने दिया था। ठीक है, तो बोला जाए कि ग्रेविटी, जो ग्रेविटेशनल फोर्स है वो कैसा है? यूनिवर्सल है, सर्वव्यापक है। पृथ्वी पर स्थित सभी वस्तुएं पृथ्वी के गुरुत्व बल का अनुभव करती हैं। जितनी भी वस्तुएं पृथ्वी पर डिपेंड है, पृथ्वी पर हैं, वो सारी वस्तुएं एक फोर्स को फील करती हैं, एक बल को फील करती हैं। वो फोर्स कौन सा होता है? ग्रेविटेशनल फोर्स होता है। गुरुत्वाकर्षण बल आकाशीय पिंडियों की गति को नियंत्रित करता है। गुरुत्वाकर्षण बल किसी दूरी पर बिना मध्यवर्ती माध्यम के कार्य कर सकता है। कहा गया है कि जो ग्रेविटेशनल फोर्स है, जितने भी हमारे ब्रह्मांड में, यूनिवर्स में जितनी भी चीजें हैं उनको नियंत्रित करता है। ग्रेविटेशनल फोर्स के कारण ही सन के आसपास अर्थ घूमती है और जितने भी प्लेनेट हैं वो ग्रेविटेशनल फोर्स के कारण ही घूमती है। हाँ या ना? बिल्कुल सर। और दूसरा क्या कहा गया है कि ग्रेविटेशनल फोर्स को मीडियम की जरूरत नहीं होती है। जैसे बहुत सारे फोर्सेस, जैसे कूलाम लॉ है, मीडियम इफेक्ट करता है, मीडियम की जरूरत होती है। हाँ, बहुत सारे ऐसे फोर्सेस होते हैं मीडियम की जरूरत, मीडियम पर डिपेंड होता है, लेकिन ग्रेविटेशनल फोर्स मीडियम पर निर्भर नहीं करता है। हाँ या ना? ठीक है, कहीं पर भी रख दो, फोर्स की वैल्यू चेंज नहीं होगी। समझ में आए? लेकिन जैसे कूलाम लॉ, आप ट्वेल्थ क्लास में जाएंगे कूलाम्स का नियम पढ़ेंगे। कूलाम का नियम क्या होता है? दो जो चार्ज के बीच में फोर्स बताता है। कूलाम का नियम अगर उन दो चार्ज को वैक्यूम में रख दोगे तब वैल्यू कुछ और आएगी, यदि उन दो चार्ज को पानी के अंदर रख दोगे तो वैल्यू कुछ और आएगी। मतलब वहां वो माध्यम पर निर्भर कर रहा है, लेकिन गुरुत्वाकर्षण बल जो होता है वो माध्यम पर निर्भर नहीं करता है। यांत्रिकी में सामान्यतः आने वाले सभी बल संपर्क बल हैं। जैसे कि नाम से ही संकेत मिलता है, किसी पिंड पर संपर्क बल किसी अन्य पिंड, ठोस अथवा तरल के संपर्क द्वारा उत्पन्न होता है। हमने कहा है कि जितने भी मैकेनिज्म में जितने भी बल आते हैं वो सारे के सारे बल कैसे होते हैं बेटा? ज्यादातर कॉन्टैक्ट फोर्स होते हैं। कॉन्टैक्ट फोर्स का मतलब कि सर कि जब दो पिंड, जब दो पिंड आपस में एक्चुअल कॉन्टैक्ट में आते हैं, संपर्क में आते हैं, तब उनके बीच में जो लगा बल होता है उसी को क्या बोलते हैं? संपर्क बल कहते हैं। और उसी का एक बल होता है बेटा ग्रेविट फ्रिक्शन फोर्स, जो कि हम लोग आगे पढ़ेंगे। आइए नेक्स्ट देखते हैं, कहा गया है कि जब कई पिंड संपर्क में होते हैं, उदाहरण मेज पर रखी कोई पुस्तक, छड़ों, कब्जों अथवा अन्य प्रकार के आधारों से संबद्ध दृढ़ पिंडों का कोई निकाय, तब वहाँ तृतीय नियम को संतुष्ट करने के संतुष्ट करने वाले पिंडों के प्रत्येक युगल के लिए पारस्परिक संपर्क बल होते हैं। संपर्क पृष्ठों के अविलंबवत संपर्क बल के घटक को अविलंब बल अथवा अविलंब प्रतिक्रिया कहते हैं। संपर्क पृष्ठों के समांतर घटक को घर्षण बल कहते हैं। कहा गया है कि आपको जरा बना के दिखाते हैं, ये जो कहानी लिखी है इसको मैं ड्रॉ करके दिखाता हूं, आपको एकदम से समझ में आ जाएगा। कहा गया है कि मान लेते हैं ये हमारी एक टेबल है, क्या है बेटा? टेबल, टेबल है, मेज है, और इस मेज पर मैंने क्या किया, एक बड़ा सा बक्सा रख दिया, एक बॉक्स रख दिया। हाँ या ना? बिल्कुल सर, ठीक है। अब ये बॉक्स, अब ये बॉक्स जैसे मैंने ये बॉक्स रखा, इसको थोड़े दूसरे कलर से बनाते हैं, ठीक है, इसको दूसरे कलर से बनाते हैं, ठीक है। मैंने ये बॉक्स रख दिया। जैसे ये बॉक्स रखा तो ये बॉक्स और टेबल के बीच में ये दोनों आपस में जुड़े हुए हैं, मतलब संपर्क में हैं। कैसे हैं? कांटेक्ट में है, ठीक है। कांटेक्ट में है तो कुछ ना कुछ फोर्स लगाएँगे। अब मान लेते हैं इस बॉक्स का द्रव्यमान m है, तो बेटा ये इसके सेंटर से अर्थ की सेंटर की तरफ एक फोर्स लगेगा, mg फोर्स नीचे की तरफ खींचेगा, बिल्कुल। मतलब कहीं ना कहीं ये बक्सा, ये बक्सा, ये बॉक्स मेज पर mg फोर्स लगा रहा होगा। कितना फोर्स लगा रहा होगा? mg फोर्स लगा रहा होगा। अब अगर बॉक्स, बॉक्स है वो टेबल पर mg फोर्स लगा रहा है, तो कहीं ना कहीं टेबल भी बॉक्स पर उतना ही फोर्स लगाएगी, लेकिन विपरीत दिशा में, क्योंकि न्यूटन का तृतीय नियम क्या कहता है? Every action there is equal and opposite reaction. तो इसके विपरीत दिशा में ऊपर की तरफ एक फोर्स लगेगा, जिसको हम लोग प्रतिक्रिया बल कहेंगे, जो कि हमेशा तल के लंबवत होता है। कैसे होता है बेटा? सरफेस के परपेंडिकुलर। हमेशा रिएक्शन फोर्स कैसा होगा? नॉर्मल फोर्स, इसको नॉर्मल फोर्स भी बोलते हैं। क्या बोलते हैं? नॉर्मल फोर्स। बेटा हमेशा नॉर्मल फोर्स कैसा होता है? नॉर्मल फोर्स हमेशा तल के लंबवत होता है। कैसा होता है? तल के लंबवत। तो हमेशा ये फोर्स कैसा होगा? तल के लंबवत होगा, ठीक है। तो इसको हम लोग क्या बोलते हैं कि यहाँ सर ये दो कॉन्टैक्ट फोर्स पता चल गए, एक mg फोर्स, ठीक है, mg फोर्स तो नहीं, mg फोर्स ऐसे ये रखा है, अर्थ के कॉन्टैक्ट में नहीं है तब भी mg फोर्स लगेगा। एक्चुअल का जो कॉन्टैक्ट फोर्स होता है वो क्या होता है? रिएक्शन फोर्स, प्रतिक्रिया बल है, ठीक है। अब इसी प्रतिक्रिया बल के समांतर, इसी प्रतिक्रिया बल के समांतर ये बॉक्स कहां पर रखा है? इस मेज पर रखा है। तो कहीं ना कहीं बॉक्स और मेज के समांतर, बॉक्स और मेज के समांतर एक बल लग रहा होगा। क्या लग रहा होगा? एक फोर्स लग रहा होगा। उस फोर्स को हम लोग बोलते हैं घर्षण बल, दैट इज फ्रिक्शन फोर्स. क्या बोलते हैं? Friction force.
समझ में आया क्या सर? इस टेबल के समांतर, मतलब जहां पर ये कांटेक्ट में आ रहा है, ऐसे करके रगड़ो तो घर्षण हो रहा है, तो इन दोनों हाथ के बीच में जो फोर्स लग रहा है उसको क्या बोलते हैं? Friction force. अब हम लोगों को फ्रिक्शन फोर्स के ही बारे में पढ़ना है, तो जल्दी से इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए, फिर बढ़ते हैं आगे। प्यारे बच्चों, one shot revision है, वन कंप्लीट चैप्टर रिवीजन है, तो हम लोग छू के नहीं भागेंगे किसी भी टॉपिक को, बहुत ही डिटेल में जाएंगे, ठीक है, जिससे आपको हर एक चीज बड़े अच्छे से समझ में आए। चलिए सर बढ़ते हैं, इसको करते हैं ऑल क्लियर और देखते हैं नेक्स्ट। अब बात करते हैं सर फ्रिक्शन फोर्स की बात करते हैं, घर्षण बल होता क्या है। देखिए पढ़ते हैं जरा। कहा गया कि यदि हम क्षैतिज मेज पर रखी पुस्तक को किसी वेग से धक्के धकेल दें तो पुस्तक थोड़ा सा चलने के पश्चात विराम अवस्था में आ जाती है। इससे स्पष्ट है कि पुस्तक पर कोई एक ऐसा बल कार्यरत है जो मेज पर इसकी गति का विरोध करता है। इस बल को घर्षण बल कहते हैं तथा यह पुस्तक व मेज के अणुओं के बीच पारस्परिक क्रिया से उत्पन्न होता है। बेटा कहा गया है कि यदि हम लोग कोई टेबल है और उस टेबल पर बुक को थोड़े से फोर्स लगा के धक्का दें तो थोड़ी देर बाद बुक अपने आप रुक जाती है। सामने से किसी ने रोका नहीं, लेकिन अपने आप बुक रुक गई। साहब क्यों रुक गई? क्योंकि सामने किसी ने किसी ने रोका होगा, मतलब कोई बल लग रहा होगा। बेटा उसी बल को बोलते हैं घर्षण बल। क्या बोलते हैं? घर्षण बल। और ये फोर्स हमेशा मोशन के अपोजिट डायरेक्शन में होता है। कैसे होता है? जिस डायरेक्शन अगर हम इस तरफ चल रहे हैं, यदि हम लोग इस तरफ चल रहे हैं तो घर्षण बल लग रहा होगा, इस तरफ लग रहा होगा, हमेशा मोशन के अपोजिट डायरेक्शन में लगता है। समझ में? जैसे कैरम बोर्ड खेलते हो, कैरम बोर्ड की गोटी को ऐसे करके मारो तो हल्के से मारो तो सामने कुछ नहीं है, लेकिन थोड़ी देर बाद गोटी रुक जाती है। सर क्यों रुक जाती है? रुक जाती है क्योंकि गोटी आ, किसके कांटेक्ट में है? कैरम बोर्ड के कांटेक्ट में है। तो गोटी और कैरम बोर्ड के बीच में एक घर्षण बल लग रहा होगा, जो कि गोटी जा रही है आगे की तरफ, घर्षण बल लग रहा होगा पीछे की तरफ, जो कि उसको रोक देगा। समझ में आया? तो हमेशा याद रखना फ्रिक्शन फोर्स कैसे लगता है? गति के विपरीत दिशा में। कैसे लगता है? जिस दिशा में गति हो रही होगी उसके विपरीत दिशा में फ्रिक्शन फोर्स लगता है, घर्षण बल। चलिए सर बढ़ते हैं आगे की तरफ और, और देखते हैं क्या कि मान लो कि एक मेज के क्षैतिज तल पर एक गुटका विराम अवस्था में रखा है। गुटके पर दो बल लग रहे हैं, इसका भार mg जो कि इसके गुरुत्वा केंद्र पर ऊर्ध्वाधर नीचे की ओर दृष्ट है तथा इस पर मेज द्वारा आरोपित प्रतिक्रिया बल P जो कि ऊर्ध्वाधर ऊपर की ओर दृष्ट है तथा इसके गुरुत्वाकर्षण केंद्र से होकर गुजरता है। चूंकि गुटका संतुलन में है तब P equals to M G स्पष्ट के लिए mg व P की क्रिया रेखाएं परस्पर कुछ विस्थापित दिखाई गई हैं। बनाते हैं क्या दिखाया गया है, अभी जो डायग्राम बनाया था बिल्कुल सेम डायग्राम वही होगा। क्या सर कि मान लेते हैं एक हमारे मेज है, एक सरफेस है और एक सरफेस पर मैंने क्या रख दिया, एक बॉक्स रख दिया। क्या रख दिया? एक ब्लॉक रख दिया, एक गुटका रख दिया। अब बेटा ये ब्लॉक कहीं ना कहीं मान लेते हैं इसका द्रव्यमान m है, तो इस, इस ब्लॉक को नीचे की तरफ mg force खींचेगा, बिल्कुल बेटा। और जो जितना ब्लॉक ये अर्थ पर लगा रहा होगा, इस मेज पर लगा रहा होगा, कहीं ना कहीं ये टेबल भी उतना ही फोर्स ऊपर की तरफ लगा रही होगी, जिसको हम लोग क्या बोलेंगे, रिएक्शन फोर्स बोलेंगे। क्या बोलेंगे? रिएक्शन फोर्स। और हमेशा ये कैसा होता है, परपेंडिकुलर होता है। किससे?
किससे बेटा? सरफेस से। तो ये क्या आ गया, ये हमारा डायग्राम बनके तैयार हो गया। कोई दिक्कत? अभी ये ब्लॉक रुका हुआ है, कैसा है? रुका हुआ है, ठीक। चलिए बढ़ते हैं आगे की तरफ। अब क्या कहा गया है कि ब्लॉक कैसा था? रुका हुआ था। ब्लॉक कैसा था? रुका हुआ था। अब दो चीजें होती हैं, दो चीजें होती हैं। रुका हुआ है तब भी क्या है बेटा, यहां पर देखना, रुका हुआ है तब भी सरफेस के साथ कांटेक्ट में है ब्लॉक, बिल्कुल सर। अब यदि इस पर मैं फोर्स लगाऊंगा, एफ फोर्स लगाऊंगा और इसको we velocity से चला चलने लगूंगा, ये ऐसा करके सरकने लगेगा, जैसे मैं ऐसे सरक रहा हूं ये चलने लगेगा, तब भी ये सरफेस के ही कांटेक्ट में रहेगा। मतलब दोनों केसेस में घर्षण बल लग रहा होगा, हाँ या ना? दोनों केसेस में फ्रिक्शन फोर्स लग रहा होगा। तो बस फर्क इतना है, तो हम लोग दोनों केसेस के फ्रिक्शन फोर्स पढ़ते हैं कि जब हमारा ब्लॉक रुका हुआ हो तब उसको कौन सा फ्रिक्शन कहते हैं, और जब हमारा ब्लॉक चलने लगे, गति करने लगे, तब कौन सा फ्रिक्शन आएगा। तो यहां पर दो फ्रिक्शन दो टाइप के होते हैं, क्या सर? एक स्टैटिक फ्रिक्शन और दूसरा काइनेटिक फ्रिक्शन। तो सर स्टैटिक फ्रिक्शन को पढ़ते हैं स्थैतिक घर्षण बल। दैट इज स्थैतिक घर्षण वह बल है जो किसी वस्तु को स्थिर रखता है। स्थिर स्थैतिक घर्षण परि-, परिभाषा को इस प्रकार लिखा जा सकता है कि घर्षण का अनुभव तब होता है जब व्यक्ति किसी स्थिर वस्तु को सतह पर ले जाने की कोशिश करते हैं। अब वास्तव में शरीर और उनके सतह के बीच किसी भी सापेक्ष गति को ट्रिगर किए बिना जिस पर वह है। क्या बेटा स्टैटिक फ्रिक्शन बल क्या होता है कि जब वस्तु हमारी रुकी हुई होती है, कैसी होती है? जब पिंड हमारा रुका हुआ होता है, ठीक है, रेस्ट पोजीशन में होता है, तब सरफेस और पिंड के बीच में लग रहा फ्रिक्शन फोर्स क्या कहलाता है? स्टैटिक फ्रिक्शन फोर्स कहलाता है। नाम से ही आपको पता चलता है स्टैटिक। बेटा स्टैटिक का मतलब होता है रुका हुआ। क्या मतलब होता है? स्टैटिक का मतलब होता है रेस्ट। रेस्ट का मतलब रुका हुआ। समझ में आया कि जब भी कोई चीज, जब भी कोई पिंड दूसरे सरफेस पर रुकी हुई है, चल नहीं रही है, रुकी हुई है, तब उन दोनों के बीच में जो घर्षण बल लगेगा उस घर्षण बल को हम बोलोगे, क्या बोलेंगे? Static friction force, that is स्थैतिक घर्षण बल। कोई दिक्कत परेशानी नहीं बेटा, ठीक है। देख लेते हैं इसको किससे डिनोट करते हैं प्यारे बच्चों, इसको it is denoted by F S. इसको किससे डिनोट करते हैं? एफ एस से डिनोट करते हैं। एफ का मतलब फ्रिक्शन फोर्स, एस का मतलब स्टैटिक, ठीक है, एफ एस से डिनोट करते हैं। ये किसके इक्वल होता है, जरा अभी देखिए डायग्राम बनाया था, एक मिनट अभी डायग्राम बना रहे हैं हम लोगों ने, ठीक है, ये डायग्राम बनाया था, इसको इरेज कर देते हैं। देखिए जरा यहां पर ये अभी डायग्राम बनाया हम लोगों ने, हाँ या ना? बिल्कुल सर, डायग्राम बनाया। अभी ये रुका हुआ था, कैसा था? रुका हुआ था, वी वेलोसिटी से नहीं चल रहा था सर, रुका हुआ था तो कहीं ना कहीं इसके बीच में क्या लगेगा? घर्षण बल लगेगा।
ब्लॉक के बीच में, गुटके और सरफेस के बीच में घर्षण बल लगेगा। सर कितना लगेगा घर्षण बल, किस पर निर्भर कर रहा होगा? बेटा कहीं ना कहीं घर्षण बल किस पर निर्भर कर रहा होगा? इस प्रतिक्रिया बल पर निर्भर कर रहा होगा, हाँ या ना? तो हम लोग क्या बोलेंगे कि सर इसको किससे डिनोट करते हैं? एफ एस से डिनोट करते हैं। तो बोलेंगे friction force is directly proportional to, किसके डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है? रिएक्शन फोर्स आर के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है। मतलब रिएक्शन फोर्स, प्रतिक्रिया बल ज्यादा तो घर्षण बल भी ज्यादा, और प्रतिक्रिया बल कम तो घर्षण बल भी कम। हाँ, तो बोलेंगे F S is directly proportional to R. अब प्रोपोर्शनलिटी का साइन हटाएँगे तो प्यारे बच्चों क्या आ जाएगा? एक कांस्टेंट आएगा जिसको हम लोग बोलते हैं म्यू एस। क्या बोलते हैं? Mu S. और इस म्यू एस को क्या बोलते हैं सर? यही म्यू एस बेटा हमारा कहलाता है, बेटा क्या कहलाता है? गुणांक। किसका गुणांक है? स्थैतिक घर्षण बल का गुणांक है, that is coefficient of static friction. तो बोल देते हैं वेयर, जहाँ पर बेटा म्यू एस क्या है? म्यू एस हमारा क्या है? Coefficient of static friction. कोई दिक्कत परेशानी हाँ या ना नहीं होगी। जल्दी से ले लेंगे स्क्रीनशॉट और फिर बढ़ते हैं हम लोग आगे की तरफ और देखते हैं सर इसके, और इसके बाद हम लोग देखेंगे कि स्टैटिक फ्रिक्शन की भी कोई क्या मैक्सिमम वैल्यू होती है। चलिए बढ़े आगे, बढ़ते हैं आगे की तरफ। चलिए करते हैं सर ऑल, ऑल क्लियर और बढ़ते हैं आगे की तरफ। सर अब बात करते हैं सीमांत, किसकी बात करते हैं? सीमांत घर्षण की बात करते हैं। लिमिटिंग फ्रिक्शन फोर्स क्या होता है सर? देखो जैसे सबकी लिमिट होती है, लिमिट का मतलब कहीं ना कहीं कि अरे अपनी लिमिट में रहो, हद में रहो, बोलते हैं ना। हद का मतलब होता है एक मैक्सिमम, कि आप जब अगर इस लिमिट के ऊपर चले जाओगे ना तब बात बिगड़ जाएगी, हाँ या ना। तो यहीं पर क्या है, सीमांत घर्षण, that is limiting friction. Limit लग गई है मतलब कोई मैक्सिमम वैल्यू की बात कर रही होगी। किसकी बात हो रही होगी? Maximum value. तो बेटा लिमिटिंग फ्रिक्शन क्या होता है कि स्टैटिक फ्रिक्शन की वो मैक्सिमम वैल्यू, स्टैटिक, बड़े ध्यान से सुनना, स्टैटिक फ्रिक्शन की वो मैक्सिमम वैल्यू जिस पर स्टैटिक फ्रिक्शन कन्वर्ट हो जाए काइनेटिक फ्रिक्शन में, बेटा उसी को हम लोग बोलते हैं limiting friction. Point to be noted my lord. क्या कि स्थैतिक घर्षण बल की वो अधिकतम वैल्यू जिस पर स्थैतिक घर्षण बल परिवर्तित हो जाए बेटा किसमें? काइनेटिक फ्रिक्शन में। किसमें परिवर्तित हो जाए? काइनेटिक फ्रिक्शन में परिवर्तित हो जाए बेटा, वही घर्षण बल क्या कहलाता है? सीमांत घर्षण बल कहलाता है। जैसे मानो पहले पढ़, पहले समझाते हैं, समझाते हैं, वही लिखा है, समझ लो बेटा, एक्सपेरिमेंट से समझोगे तो अच्छा लगेगा। जैसे बेटा मैं खड़ा हूं इस तरीके से, मुझे कोई पीछे से धक्का दे रहा, मैं और मेरी एक लिमिट मैं आपको पहले ही बता देता हूं, मेरे ऊपर जब तक 100 न्यूटन का फोर्स नहीं लगेगा तब तक मैं आगे नहीं बढ़ूँगा, ठीक है। कोई आया लड़का मुझे ऐसा करके धक्का दिया, ठीक है, मैं आगे नहीं बढ़ा, ठीक है, मैं आगे नहीं बढ़ा। अभी रेस्ट में हूं तो मेरे, मेरे पैर और सरफेस के बीच में कौन सा फ्रिक्शन है सर? स्टैटिक फ्रिक्शन है। कोई लड़का आया, उसने 50 न्यूटन का फोर्स लगाया, मैं नहीं बढ़ा, 80 नहीं बढ़ा, 90 नहीं बढ़ा। जब वो अट्ठानवे पे आ गया तब भी मैं नहीं बढ़ा, निन्यानवे पे आ गया तब भी मैं, जैसे ही उसने 100 न्यूटन का फोर्स लगाया, अब स्टैटिक फ्रिक्शन की मैक्सिमम वैल्यू क्या थी? हमने कहा कहाँ से मैं चलना स्टार्ट करूँगा जब तक मुझे 100 न्यूटन का फोर्स नहीं। जैसे ही 100 न्यूटन का फोर्स लगाया मैं चलने लगा, मैं आगे बढ़ गया। तो यहाँ पर समझ में आया 100 न्यूटन क्या है, 100 न्यूटन वो मैक्सिमम वैल्यू है जिस पर मैं, मैं स्टैटिक फ्रिक्शन से, अब मैं जब चलने लगा तो कौन सा फ्रिक्शन आ गया, काइनेटिक फ्रिक्शन। कि जब स्टैटिक फ्रिक्शन कन्वर्ट हो जाए काइनेटिक फ्रिक्शन में, वही मैक्सिमम वैल्यू को हम लोग क्या बोलेंगे, सीमांत घर्षण बोलेंगे, लिमिटिंग फ्रिक्शन बोलेंगे। पढ़ते हैं सर, कहा गया है कि स्थैतिक घर्षण बल एफ एस के इस अधिकतम मान को सीमांत घर्षण बल लिमिटिंग फ्रिक्शन फोर्स कहते हैं। यह गति प्रारंभ करने के लिए आवश्यक न्यूनतम बल है। मैंने बोला ना, गति को स्टार्ट करने के लिए, स्टार्ट हो रही है तो कहीं ना कहीं जब हम लोग चल रहे हैं तो चलने के लिए तो मिनिमम फोर्स है, लेकिन उसको चलाने के लिए मैक्सिमम फोर्स है। समझना दोनों चीजें बहुत अलग-अलग हैं कि यह गति को प्रारंभ करने के लिए आवश्यक न्यूनतम बल है। बल है तो हम लोग कहते हैं, क्या कहते हैं कि सर कि समझ रहे हो बहुत न्यूनतम बल है कि सिर्फ और सिर्फ गति को प्रारंभ करने के लिए, समझ रहे हो, गति को सिर्फ प्रारंभ करने के लिए बहुत ही न्यूनतम बल है। तो क्या कहते हैं इसके आगे, अब आरोपित बल को और बढ़ाते ही गुटका चलना प्रारंभ हो जाएगा, कोई दिक्कत परेशानी नहीं होगी। तो बेटा ये क्या है, ये सीमांत घर्षण बल है। जल्दी से इसका स्क्रीनशॉट ले लेंगे और फिर हम लोग बढ़ेंगे आगे की तरफ। जल्दी से लीजिए स्क्रीनशॉट, इसका ले लिया, ओके। चलिए बढ़ते हैं हम लोग आगे की तरफ और देखते हैं क्या बेटा नेक्स्ट है कि सीमांत घर्षण बल के कुछ नियम होते हैं। क्या होते हैं, नियम होते हैं। जैसे sir law of limiting friction, कि कैसे सीमांत घर्षण बल को कम किया जा सकता है या फिर सीमांत घर्षण बल किन किन पर निर्भर करता है। आइए, विभिन्न तलों के बीच घर्षण से संबंधित अनेक प्रायोगिक परीक्षणों के आधार पर सीमांत घर्षण को निम्न नियम सत्य पाए गए हैं। क्या क्या सर? पहला, सीमांत दैट इज अधिकतम स्थैतिक घर्षण बल का परिणाम संपर्क तलों की प्रकृति तथा उनके खुदरेपन तथा अथवा चिकनेपन पर निर्भर करता है। यह तलों के आकार अथवा क्षेत्रफल पर निर्भर नहीं करता है। कहा गया है कि जो सीमांत घर्षण बल है दैट इज स्टैटिक फ्रिक्शन है, वो किस पर निर्भर करता है साहब? वो तल पर निर्भर करता है कि तल का नेचर क्या है, सरफेस का हमारा नेचर कैसा है, सरफेस हमारा रफ है, खुदरा है या फिर चिकना है। हाँ, तो उस पर अगर रफ है और बहुत खुदरा है तो कहीं ना कहीं स्टैटिक फ्रिक्शन, स्थैतिक फ्रिक्शन की वैल्यू कैसी होगी, ज़्यादा होगी। हाँ है ना। अगर सरफेस हमारा चिकना है तो हम लोग पैर रखेंगे एकदम से स्लिप हो जाएँगे। स्लिप क्यों हुए? क्योंकि फ्रिक्शन फोर्स ही नहीं है। समझ में आ रहा? तो लिमिटिंग फ्रिक्शन किस पर निर्भर करता है? लिमिटिंग फ्रिक्शन चिकने पर या फिर खुरदेपन पर निर्भर करता है, ना कि आकार पर, तल के आकार और क्षेत्रफल पर निर्भर करता है। दूसरा, दिए हुए तलों के लिए घर्षण बल संपर्क तलों के स्पर्श रेखीय अथवा समांतर होता है तथा इसकी दिशा उस दिशा के विपरीत होती है जिसके गुटका चलने की चलने के लिए प्रेरित होता है। कहा गया है कि घर्षण बल जो होता है वो कैसा चलता है, हमेशा विपरीत दिशा में होता है। जिस दिशा में गति गति अगर इस दिशा में हो रही है तो घर्षण बल लगेगा उसके अपोजिट डायरेक्शन में, मतलब हमेशा घर्षण बल दिशा के गति के दिशा के विपरीत दिशा में लगता है। मतलब सर मोशन ऐसे हो रहा है, अगर हमारी बॉडी इधर की तरफ चल रही है वी वेलोसिटी से, तो घर्षण बल कैसे लगेगा? पीछे की तरफ लगेगा। कोई दिक्कत परेशानी नहीं होगी। बढ़े आगे की तरफ, चलिए सर बढ़ते हैं आगे की तरफ, इसको करते हैं ऑल क्लियर। कहा गया है कि दिए हुए तलों के लिए सीमांत स्टैटिक घर्षण बल एफ स्टैटिक अविलंब प्रतिक्रिया बल आर के अनुक्र-, अनुक्रमानुपाती होता है। जैसे मैंने बताया कि फ्रिक्शन फोर्स किसके डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होगा? प्रतिक्रिया बल के। प्रतिक्रिया बल ज्यादा तो घर्षण बल भी ज्यादा। F S is directly proportional to R, that is F S equals to mu S R. Mu S क्या है? कोएफिशिएंट ऑफ फ्रिक्शन है, कोएफिशिएंट ऑफ स्टैटिक फ्रिक्शन है। कोई दिक्कत परेशानी ये मैं अभी बता चुका था। समझ में आया हाँ या ना? बढ़े आगे, चलिए सर इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए, फिर बढ़ते हैं आगे की तरफ। <coughs> चलिए देखते हैं आगे क्या कह रहा है सर, नेक्स्ट क्या कह रहा है। अब बात करते हैं सर, जैसे लिमिटिंग फ्रिक्शन की मैक्सिमम वैल्यू से हम लोग आगे बढ़े, फोर्स लगाया, अब स्टैटिक फ्रिक्शन कन्वर्ट हो गया डायनेमिक फ्रिक्शन में, गतिज घर्षण में। स्थैतिक घर्षण किसमें कन्वर्ट हो गया? गतिज घर्षण में कन्वर्ट हो गया। तो अब सर गतिज घर्षण को भी पढ़ लेते हैं। गतिज घर्षण क्या होता है? जब बॉडी हमारी चलने लगे, क्या गति करने लगे, तो बेटा गति करती हुए पिंड और नीचे जो रुका हुआ सरफेस है उसके बीच में जो घर्षण बल लगेगा उसको क्या कहेंगे? स्टैटिक घर्षण बल कहते हैं। जैसे रोड पर कार चल रही है, रोड तो स्थिर रहती है लेकिन कार उस पर चलती है, हाँ या ना? तो उन दोनों के बीच चलती हुई कार और रोड के बीच में जो घर्षण बल लगता है वो कौन सा लगता है? इस काइनेटिक फ्रिक्शन फोर्स लगता है, गतिज घर्षण बल लगता है। जैसे मैं अभी बार बार ऐसे चल रहा हूं तो नीचे वाली जो आ, सरफेस है वो तो रुका हुआ है, लेकिन मैं इसके ऊपर चल रहा हूं, तो हम दोनों के बीच में जो घर्षण बल लग रहा है वो कौन सा लग रहा है? काइनेटिक। अब अभी अभी मैं रुक गया हूं, अब कौन सा लग रहा होगा सर? अब स्टैटिक लग रहा होगा। समझ में आया? बिल्कुल सिंपल है, फंडा कोई आ, कठिन नहीं है। कहते हैं कि सर जब एक बार गति प्रारंभ हो जाती है तो तलों के बीच लगने वाला घर्षण बल घट जाता है, अतः अब एक समान गति बनाए रखने के लिए कुछ कम बल F की आवश्यकता होती है। गति के दौरान तलों के बीच लगने वाले घर्षण बल को गतिज घर्षण बल that is kinetic friction force कहते हैं तथा इसका मान सीमांत घर्षण बल एफ एस से कम होता है। यह यह हम अपने दैनिक जीवन में भी अनुभव करते हैं कि किसी पिंड को विराम अवस्था से चलाने की अपेक्षा उससे गतिमान रखने में कम बल की आवश्यकता होती है। कहा गया है कि जैसे ही बॉडी हमारी चलने लगती है, <coughs> बॉडी हमारी जब चलने लगी, अब स्टैटिक फ्रिक्शन किसमें कन्वर्ट हो गया? काइनेटिक फ्रिक्शन में। तो आप अनुभव भी करते हैं, जैसे अगर हम लोग एक कार पर धक्का दे रहे हैं तो धक्का देने में चार लोग लगते हैं, लेकिन जैसे ही वो कार चलने लगती है, अब कहो दो लोग ही उस कार को धकेलते हुए ले जाएं, तो इसका मतलब क्या है, जब कार रुकी हुई थी तब घर्षण बल ज्यादा लग रहा था, और जब अब कार चलने लगी है तब घर्षण बल की वैल्यू कम हो गई है, इसीलिए अब हम लोगों को कम फोर्स लगाना पड़ रहा है। तो यही है कि सर स्टैटिक फ्रिक्शन जो होता है, स्टैटिक घर्षण होता है, उसकी वैल्यू ज्यादा होती है कंपेयर टू काइनेटिक फ्रिक्शन। कोई दिक्कत परेशानी, हाँ या ना, समझ में आया तो हम लोग लिख सकते हैं इस पूरे को समराइज करके क्या कि सर स्टैटिक फ्रिक्शन, स्टैटिक घर्षण बल कैसा होता है, ग्रेटर, ज्यादा होता है किससे, गतिज घर्षण बल से, that is kinetic friction force से। कोई दिक्कत परेशानी सर नहीं होनी चाहिए। चलिए बढ़ते हैं हम लोग आगे की तरफ, और इसका स्क्रीनशॉट लेना है तो स्क्रीनशॉट ले लीजिए, फिर हम लोग आगे की तरफ बढ़ते हैं। ठीक है, एक मिनट, स्क्रीनशॉट लेने से पहले इसको भी जरा समझा देते हैं सर ये भी किसके इक्वल होता है, जरा देखिए। देखिए बेटा क्या कि सर जैसे काइनेटिक फ्रिक्शन को हम लोग एफ के से लिखते थे, एफ एस से लिखते थे, ऐसे ही डायनेमिक फ्रिक्शन को एफ के से डिनोट करते हैं। ये भी प्रतिक्रिया बल के समानुपाती होता है, डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है। तो सर प्रोपोर्शनलिटी का साइन हटाएंगे तो एक कांस्टेंट आएगा क्या, म्यू, वहां एस आता था, यहां म्यू के आर आएगा। तो बेटा म्यू के क्या है, म्यू के हमारा है कोफिशिएंट ऑफ स्टैटिक फ्रिक्शन, क्या है, coefficient of kinetic friction, sorry coefficient of kinetic friction. समझ में आया, हाँ या ना, वही सेम कॉन्सेप्ट बताइए। चलिए बढ़े आगे, अब ले लीजिए स्क्रीनशॉट, अब इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए, फिर बढ़ते हैं हम लोग आगे की तरफ। जल्दी से लीजिए स्क्रीनशॉट इसका, ले लिया क्या स्क्रीनशॉट? ओके सर, चलिए बढ़ते हैं सर आगे की तरफ, करते हैं ऑल क्लियर और देखते हैं सर नेक्स्ट। वही लिखा है क्या कि इस प्रकार जब गुटका एक समान गति में होता है तब गतिज घर्षण बल F K equals to mu K R होता है, अर्थात जहां म्यू के की वैल्यू क्या है sir, coefficient of kinetic friction है, तथा इसका मान स्टैटिक घर्षण गुणांक एफ एस से कम होता है। हमेशा जो म्यू के का मान होता है वो कैसा होता है, कम होता है म्यू एस से, मतलब म्यू एस की वैल्यू हमेशा ज्यादा होती है, जो कि अभी मैं बता चुका था। मतलब स्टैटिक घर्षण बल, कोफिशिएंट ऑफ स्टैटिक फ्रिक्शन ज्यादा होता है compare to coefficient of kinetic friction से। चलिए बेटा बढ़े आगे, बढ़ते हैं आगे, इसको करते हैं ऑल क्लियर और देखते हैं अपना नेक्स्ट। अब बात आती है sir angle of friction, that is घर्षण कोण। सर घर्षण कोण क्या कहलाता है, बताइए, घर्षण कोण क्या कहलाता है? एंगल ऑफ फ्रिक्शन कहलाता है कि सर वो एंगल, वो एंगल सुनना बड़े ध्यान से सुनना, वो कोण जिस कोण पर हमारा स्टैटिक फ्रिक्शन, क्या स्टैटिक घर्षण कन्वर्ट हो जाए काइनेटिक फ्रिक्शन में, गतिज घर्षण में कन्वर्ट हो जाए बेटा, वही कोण क्या कहलाता है, घर्षण कोण कहलाता है। सर कैसे, देखिए मान लेते हैं मेरे हाथ पर ये पेन रखा हुआ है, क्या रखा है, पेन रखा हुआ है।
ठीक है, ये पेन रखा हुआ है। अब यदि यदि मैं अभी अभी तल से, ये तल से कितना एंगल मान लेते हैं, ये नीचे वाला तल है, तल से कितना एंगल बना रहा है, जीरो डिग्री का एंगल बना रहा है। अब मैं इस अप, ये मेरा कुछ इंक्लाइंड प्लेन है, अब इस प्लेन को मैं क्या कर देता हूँ, उठा देता हूँ, ठीक है, किसी ना किसी एंगल पर झुका दिया। जैसे ही मैं झुकाऊंगा, आप देखना जैसे जैसे एंगल बढ़ रहा है, उस एक ऐसा एंगल आएगा जिस एंगल पर यह पेन स्टार्ट हो गया चलना। अभी यहां पर नहीं चल रहा है, लेकिन एक ऐसा एंगल आएगा जिस एंगल पर यह पेन चलना स्टार्ट हो जाएगा। मतलब बेटा यहां तक मेरे पेन और हाथ पर आ, जो घर्षण बल लग रहा था वो कौन सा लग रहा था, स्टैटिक। लेकिन एक ऐसा एंगल आया जिस एंगल पर यह पेन चलने लगा, बेटा वही एंगल क्या कहलाएगा, एंगल ऑफ फ्रिक्शन कहलाएगा, घर्षण कोण कहलाएगा। जरा पढ़ते हैं क्या कि सीमांत घर्षण की अवस्था में लिमिटिंग मैक्सिमम मैक्सिमम लिमिट थी बेटा कि कोई स्टैटिक फ्रिक्शन कन्वर्ट हो गया था काइनेटिक फ्रिक्शन में। क्या कि सीमांत घर्षण की अवस्था में सीमांत घर्षण बल एफ एस तथा अविलंब प्रतिक्रिया आर का परिणामी पी अविलंब प्रतिक्रिया आर के साथ जो कोण बनाता है उसी कोण को हम लोग घर्षण कोण कहते हैं। तो बेटा इसका फॉर्मूला होता है कि tan theta equals to F S upon R, यहां पर लिख देते हैं क्या, tan theta equals to F S upon R. और बेटा हम लोग जानते हैं एफ एस इक्वल्स टू क्या होता है, म्यू एस आर होता है। क्या होता है, F S equals to mu S R होता है। तो एफ एस की जगह हम लोग म्यू एस आर लिख देते हैं। क्या लिख देते हैं, एफ एस की जगह म्यू एस आर, और नीचे क्या था, आर था, तो आर से आर कैंसिल आउट हो गया, तो टेन थीटा इक्वल्स टू किसके इक्वल आ गया बेटा, टेन थीटा इक्वल्स टू आ गया म्यू एस के इक्वल। समझ में आया? कोई दिक्कत परेशानी हाँ या ना सर नहीं होनी चाहिए। बढ़े आगे, चलिए सर बढ़ते हैं आगे की तरफ। तो समझ में आया सर एंगल किस पर निर्भर कर रहा है? सर एंगल निर्भर कर रहा है स्टैटिक घर्षण गुणांक पर निर्भर कर रहा है। किस पर निर्भर कर रहा है? स्टैटिक गुणांक घर्षण पर निर्भर कर रहा है। जल्दी से ले लेंगे स्क्रीनशॉट और फिर बढ़ते हैं सर नेक्स्ट की तरफ। जल्दी से लीजिए स्क्रीनशॉट इसका, ले लिया? ओके प्यारे बच्चों, चलिए बढ़ते हैं सर आगे की तरफ और इसको करते हैं ऑल क्लियर और देखते हैं सर नेक्स्ट क्या कह रहा है। अब हम लोग बात करेंगे बेटा इंक्लाइंड प्लेन की बात करेंगे, आनत तल पर घर्षण की बात करेंगे। किसकी बात करेंगे? आनत तल पर घर्षण की बात करेंगे, इंक्लाइंड प्लेन की बात करेंगे। लेकिन बेटा क्या करना है आपको, जल्दी से वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा और सब्सक्राइब भी कर दीजिए। जल्दी से लाइक करिए, जिन जिन बच्चों ने अभी तक लाइक नहीं किया है तो वो लाइक करेंगे और कमेंट बॉक्स में बताएंगे बेटा हर एक चीज़ आपको अच्छे से समझ में आ रही है या नहीं आ रही है, ठीक है, क्योंकि प्रयास भी आपको भी करना है, हमको भी करना है। एक तरफ से आ, आप जो बोलो कि एकदम से घोल के पिला दिया जाए, नहीं समझ में आएगा, समय देना पड़ेगा, ठीक है। मेरे मेहनत, मैं मेहनत करूंगा, अगर आप मेहनत नहीं करेंगे तो रिजल्ट नहीं मिलेगा। मेरे साथ साथ आपको मेहनत करनी है, हाँ या ना। तो चलिए जल्दी से क्या करना है, वीडियो को लाइक कर दीजिए, कमेंट कर दीजिए और कमेंट बॉक्स में बताइए कि यस सर हम लोग अच्छे से पेन पेपर कॉपी लेकर पढ़ रहे हैं और मुझे अच्छे से समझ में भी आ रहा है। जैसा बताइए समझ में आ रहा है वो भी बताइए, और कोई डाउट हो तो वो भी कमेंट बॉक्स में जरूर लिख दीजिएगा। चलिए बेटा बात करते हैं आनत तल पर घर्षण की बात करते हैं, friction on an inclined plane की बात करते हैं। अब हम लोग क्या देखते हैं कि आप पार्क में जाते हो खेलने? बिल्कुल सर जाते होगे। अगर पार्क में खेलने जाते होगे तो ऐसे करके आ, कुछ इंक्लाइंड प्लेन होते हैं जिस नीचे से पहले इधर से सीढ़ी से चढ़ते हैं और फिर उस पर बैठ जाते हैं हम लोग, फिर स्लिप होके नीचे आते हैं। याद है? बिल्कुल सर याद है, हम लोग करते हैं इंक्लाइन पे, हाँ या ना। तो वही वहीं पर देखेंगे कि इंक्लाइंड प्लेन पर घर्षण क्या होता है। किस पर देखेंगे कि इंक्लाइंड प्लेन पर घर्षण क्या होता है, किस पर निर्भर करता है। चलिए तो बात करते हैं, पहले डायग्राम बना लेता हूं फिर इस पर बात करूंगा, ठीक है। चलिए मान लेते हैं ये हमारा एक तल है, ये क्या है, हमारा एक तल है, और ये तल मैंने किस उस तल को क्या किया, थोड़ा ज्यादा ही झुका दिया, ठीक है। मैंने उस तल को कुछ इस किसी थीटा एंगल पर झुका दिया, उस तल को मैंने थीटा एंगल पर झुका दिया, ये तल है, इस तल को मैंने इंक्लाइन कर दिया, थीटा एंगल पर झुका दिया। समझ में आया? कोई दिक्कत नहीं। अब इस तल पर मैंने क्या रख दिया बेटा, एक बॉक्स रख दिया। क्या रख दिया? इस तल पर मैंने एक बॉक्स रख दिया, ठीक है सर। इस तल पर मैंने क्या रख दिया, एक बॉक्स रख दिया। अब जैसे ही ये बॉक्स रखा, मान लेते हैं इस बॉक्स, ये जो बॉक्स है, इस बॉक्स के क्या होगा, इस बॉक्स का एम द्रव्यमान है, तो बेटा ये अर्थ क्या करेगी, अपने सेंटर की तरफ, अपने सेंटर की तरफ एक फोर्स लगाएगी, mg फोर्स। तो क्या होगा, इस ब्लॉक के सेंटर से अर्थ के सेंटर की तरफ एक फोर्स लगेगा, mg फोर्स नीचे की तरफ। यहां तक समझ में आया? बिल्कुल। अब ये सरफेस, ये सरफेस बेटा ब्लॉक के ऊपर की तरफ एक रिएक्शन फोर्स लगाएगा, जी हाँ सर। तो क्या होगा कि सर ऊपर की तरफ, ऊपर की तरफ एक फोर्स लगेगा, कौन सा सर, रिएक्शन फोर्स लगेगा। कौन सा फोर्स लगेगा, रिएक्शन फोर्स लगेगा। कौन लगाएगा, ये वाला सरफेस लगाएगा, हाँ या ना? बिल्कुल सर लगाएगा, ठीक है। मैं ऐसा करके इसको मिला देता हूं नीचे, ठीक। इतना समझ में आया? बिल्कुल सर समझ में आया, ठीक। अब क्या होगा, ये बॉक्स अभी मान लेते हैं रुका हुआ है, अभी रुका हुआ है, ठीक है, लेकिन थोड़ी देर बाद अगर इसको एंगल को थोड़ा और बढ़ा दिया जाए तो ये बॉक्स नीचे की तरफ सरकने लगेगा। मतलब बॉक्स का सर मोशन किधर की तरफ होगा, सर बॉक्स का मोशन इधर की तरफ होगा, हाँ या ना। मतलब फ्रिक्शन फोर्स किधर की तरफ लग रहा होगा सर, मोशन के अपोजिट डायरेक्शन में पीछे की तरफ क्या लग रहा होगा, फ्रिक्शन फोर्स लग रहा होगा। बिल्कुल सर, इतनी चीज समझ में आई, बिल्कुल समझ में आई। अच्छा ठीक है, इसको इरेज कर देते हैं। तब देखिए अब क्या होगा, ये जो mg है ना तो तल से हॉरिजॉन्टल है ना ही वर्टिकल है। mg फोर्स इस तल से, इस तल से ना तो वर्टिकल है ना तो क्षैतिज है ना ही ऊर्ध्वाधर में है, ना ही हॉरिजॉन्टल है ना ही वर्टिकल है। तो अब हम लोग क्या करेंगे, इस mg को दो घटक के फॉर्म में डिवाइड कर लेंगे। कितने घटकों के फॉर्म में डिवाइड कर लेंगे, दो, एक क्षैतिज और एक ऊर्ध्वाधर। चलिए mg को दो घटक के फॉर्म में डिवाइड करते हैं, एक हम लोग करते हैं परपेंडिकुलर और एक करते हैं पैरेलल। कोई दिक्कत परेशानी नहीं। अगर ये एंगल थीटा बन रहा है तो यहाँ पर भी एंगल थीटा बनेगा, तो ये हो जाएगा बेटा थीटा के जो पास वाला होता है उसको बोलते हैं mg cos theta, और ये हो जाएगा mg sine theta. समझ में आया यहाँ तक? कोई दिक्कत परेशानी नहीं। हमने mg को दो पार्ट में डिवाइड कर लिया, mg cos theta में और mg sin theta में। अगर आप बड़े ध्यान से देखें, अगर बड़े ध्यान से देखें तो आप देख रहे होंगे कि हमारा जो प्रतिक्रिया बल है आर, वो किसके इक्वल है? बिल्कुल सीधे सीधी लाइन जा रही है, किसके इक्वल है? mg cos theta के इक्वल है। विपरीत है, एक ऊपर की तरफ लग रहा है, एक नीचे की तरफ लग रहा है, ठीक है, एक ही लाइन ऑफ एक्शन है, तो हम लोग बोलेंगे कि प्रतिक्रिया बल किसके इक्वल है? आर इक्वल है mg cos theta के इक्वल। और सर ये जो फ्रिक्शन फोर्स एफ एस है वो किसके इक्वल है? mg sin theta के इक्वल है। हाँ या ना? अब बस इनको इक्वल करा देंगे और आंसर ले लेंगे। तो पढ़ते हैं बेटा कि एक गुटका एक ऐसे आनत तल पर रखा है जो क्षैतिज से कोण थीटा बना रहा है। गुटका का भार mg ऊर्ध्वाधर नीचे की ओर तथा अविलंब प्रतिक्रिया आर तल के अविलंबवत ऊपर की ओर दृष्ट है। कहा गया कि mg ऊर्ध्वाधर नीचे की ओर है तथा प्रतिक्रिया आर तल के लंबवत ऊपर की ओर है। भार mg के दो घटक हैं, mg sin theta तथा mg cos theta, क्रमशः तल के समांतर तथा क्रम के तल के लंबवत। तल के समांतर कौन है? mg sin theta, और तल के लंबवत कौन है? mg cos theta. यहां तक समझ में आया? बिल्कुल सर। समांतर घटक mg sin theta के कारण गुटके में तल पर नीचे की ओर फिसलने की प्रवृत्ति है। बेटा इस mg sin theta के कारण ही तो फोर्स लगा रहा है, ये नीचे की तरफ आएगा। बिल्कुल mg sin theta के कारण ये जो गुटका है नीचे की तरफ आना स्टार्ट करेगा, परंतु तल द्वारा गुटके पर आरोपित स्थैतिक घर्षण बल एफ एस उसे फिसलने से रोकेगा। अब ये गुटका, ये mg sin theta चाहेगा कि ये गुटका नीचे की तरफ आ जाए, लेकिन फ्रिक्शन फोर्स क्या चाहेगा? ना ना भैया, हम तुमको नीचे नहीं जाने देंगे। हाँ या ना? बिल्कुल सर। mg sin theta को कौन रोकेगा? फ्रिक्शन फोर्स एफ एस रोकेगा। अब हम लोग देखेंगे अतः चूंकि गुटका कैसा है, संतुलन में है, बैलेंस में है, तो हमको क्या करेंगे, चारों फोर्सेस को इक्वल कर देंगे। जैसे ही चारों फोर्सेस को इक्वल करते हैं तब क्या होता है, जरा इक्वल करने पर ये ना देखना, मैं इधर लिखा लिखता हूं बेटा। जैसे इक्वल करते हैं तो क्या आ जाएगा, हम बोलेंगे सर कि आर आ, बोलेंगे क्या कि एफ एस किसके इक्वल है सर, एफ एस हमारा इक्वल है एम जी साइन थीटा के इक्वल है, बिल्कुल सर। और हमारा जो आर है वो किसके इक्वल है सर, आर हमारा इक्वल है एम जी कॉस थीटा के इक्वल है, हाँ या ना? बिल्कुल सर। क्या सर हम इसको इक्वेशन पहली और इसको इक्वेशन दूसरी डाल सकते हैं? बिल्कुल डाल सकते हैं। जैसे इक्वेशन पहली और दूसरी डालेंगे तो हम लोग क्या करेंगे कि सर हम लोग क्या निकालना है, रिलेशन निकालना है, तो क्या करेंगे, इन दोनों को डिवाइड करा देंगे, मतलब इक्वेशन पहली को इक्वेशन दूसरे से डिवाइड करा देंगे, हाँ या ना? जल्दी देखते हैं बेटा, चलिए डिवाइड कराते हैं, आगे बढ़ते हैं। तो डिवाइड कराने पर क्या मिलेगा हम लोगों को, जैसे डिवाइड कराएंगे, ठीक है, तो कुछ इरेज करना पड़ेगा बेटा, इरेज कर सकते हैं क्या, इरेज कर सकते हैं क्या? चलिए पहले स्क्रीनशॉट ले लीजिए फिर इरेज करते हैं, ठीक है, इसको इरेज कर देते हैं, ठीक। अच्छा चलो इरेज ना करते, अरे आ जाओ ब्लैंक स्लाइड पे आ जाओ, क्यों इरेज करें, देखो, ठीक है, देखो तो क्या आया था sir, M G equals to एम जी साइन थीटा किसके इक्वल था, एफ एस के इक्वल था, तथा आर किसके इक्वल था sir, M G cos theta के इक्वल था। ठीक है, इसको इक्वेशन सर डाल दी थी पहली और ये इक्वेशन थी दूसरी। क्या करना है सर, इक्वेशन फर्स्ट को डिवाइड करा देना है इक्वेशन सेकंड से। जैसे ही डिवाइड कराएंगे तो क्या आ जाएगा sir, F S upon R equals to M G sine theta whole upon M G cos theta. बोलो हाँ या ना? बिल्कुल सर। अब सर कुछ कट रहा है? जी हाँ, एम जी से एम जी कट रहा है, तो क्या आ जाएगा प्यारे बच्चों, देखिए जरा सर, क्या आ जाएगा कि sir F S upon R equals to sir sine upon cos क्या होता है, टेन होता है। ठीक है सर, आ गया। Sir F S equals to क्या होता है, अब ये भी आपको पता है, एफ एस इक्वल्स टू क्या होता है, म्यू एस आर होता है। तो हम लोग क्या लिखेंगे सर, हम लोग लिखेंगे कि sir F S what, F S equals to क्या होता है सर, म्यू एस आर होता है। क्या एफ एस की जगह म्यू एस आर रख सकते हैं? बिल्कुल बेटा, तो रख देते हैं कि म्यू एस आर अपॉन नीचे आर है इक्वल्स टू टेन थीटा है। तो यहां से आ गया, क्या आ गया, क्या आ गया प्यारे बच्चों कि सर आर से आर कट जाएगा, मतलब टेन थीटा किसके इक्वल आ गया, म्यू एस के इक्वल आ गया। अब समझ में आया, मतलब सर इंक्लाइंड प्लेन का जो घर्षण है वो भी किस पर निर्भर कर रहा है बेटा, एंगल पर। किस पर निर्भर कर रहा है, एंगल पर निर्भर कर रहा है, टेन थीटा पर। मतलब अगर ये प्लेन, अगर मेरा हाथ ज़्यादा खुरदरा होगा तो ये द-, इसका एंगल बढ़ाते चले जाओ तब भी ये नीचे नहीं गिरेगा। अगर ये हल्का सा चिकना होगा, ठीक है, ये वाला मेरा हाथ बहुत स्मूथ चिकना होगा, तो हल्का एंगल करोगे ये तुरंत ही नीचे बढ़ जाएगा। समझ में आया? जल्दी से इसका स्क्रीनशॉट ले लेंगे और फिर बढ़ते हैं हम लोग आगे की तरफ। जल्दी से लीजिए स्क्रीनशॉट, चलिए ले लिया। आइए बेटा देखिए, ठीक, तो हम लोगों ने ये कर लिया, सॉल्व कर लिया, ऐसे ही आया था, ठीक है, वही लिखा है पूरा। चलिए बढ़ते हैं आगे तरफ और इसको करते हैं ऑल क्लियर। तो क्या आया कि सर अतः आनत तल का वह झुकाव कोण एंगल ऑफ रिपोज माप कर जिस पर टुकड़ा फिसलना प्रारंभ करता है स्थैतिक घर्षण गुणांक ज्ञात कर सकते हैं। गुटके के एक बराबर फिसलना प्रारंभ कर देने पर थीटा एस से कुछ छोटे झुकाव कोण थीटा के पर ही गुटके की आनत तल पर गति एक समान बनी रहती है। क्या आया था sir, tan theta equals to क्या आया था, ये रुका हुआ आया था। ये कैसा आया था बेटा, अभी रुका हुआ, जब गुटका हमारा रुका हुआ था कितना आया था, म्यू एस आया था, हाँ या ना। अब हल्का सा हल्का सा हम लोग कोण चेंज करते हैं तो अब स्टैटिक फ्रिक्शन कन्वर्ट हो जाता है काइनेटिक फ्रिक्शन में, इसको हम लोग एस कर देते हैं, ठीक है, इसको के, तो अब क्या आ जाएगा म्यू के, अब चलने लगा, तो ये काइनेटिक फ्रिक्शन का एंगल आ गया। कोई दिक्कत परेशानी, जहां पर म्यू के क्या है, गतिज घर्षण गुणांक है, कोई दिक्कत परेशानी। बढ़े आगे, चलिए ले लीजिए स्क्रीनशॉट। चलिए ओके स्टूडेंट, ले लिया स्क्रीनशॉट। चलिए सर बढ़ते हैं आगे की तरफ और अब देखते हैं कि सर नेक्स्ट क्या है अपना। अब सर पढ़ेंगे रोलिंग फ्रिक्शन को पढ़ेंगे। किसको पढ़ेंगे? Rolling friction. Sir rolling friction क्या होता है? आप लोगों ने देखा होगा कि आपके ट्रॉली बैग होते हैं। क्या होते हैं? ट्रॉली बैग होते हैं। जब आप कहीं पर भी जाते हैं, अपने ट्रॉली बैग को खींचते हैं तो उसमें गोल गोल पहिए लगे होते हैं। क्या लगे होते हैं? गोल गोल पहिए लगे होते हैं। तो वो पहिए घूमते हैं, क्या करते हैं? रोल करते हैं, सरफेस पर रोल करते हैं। तो उसी को हम लोग क्या बोलते हैं? रोलिंग फ्रिक्शन कहते हैं कि बिना स्लाइड किए हुए कोई चीज अगर लुढ़क रही है, रोल कर रही है, तो उसी को क्या बोलते हैं? लोटनिक अथवा बेलनी घर्षण, दैट इज रोलिंग फ्रिक्शन। समझ में आया? जैसे आपने देखा होगा क्रिकेट की पिच पर, आ, क्रिकेट की पिच होती है, उसको दबाया जाता है रोलर चलाकर, तो रोलर को हम लोग चलाते हैं, हाँ, तो वो क्या करता है, सरफेस पर वो घूमता है, लुढ़कता है। बेटा यही फ्रिक्शन क्या कहलाता है? तो रोलर और सरफेस के बीच में जो फ्रिक्शन लगता है उसको रोलिंग फ्रिक्शन कहते हैं। अब यहां पर हम लोग दो चीज पढ़ेंगे, क्या कि एक बार देखेंगे किसी रोलर को धक्का देंगे एक बार, जैसे ट्रॉली बैग है, ट्रॉली बैग को हम लोग खींचेंगे एक बार, ठीक है, तब देखेंगे कितना फ्रिक्शन फोर्स लग रहा है, और एक बार देखेंगे ट्रॉली बैग को आ, क्या करेंगे बेटा, आ, पुश करेंगे, आगे की तरफ धकेलेंगे, तब देखेंगे फ्रिक्शन फोर्स कितना लग रहा है। और ये भी देखेंगे कि ट्रॉली बैग या फिर किसी भी रोलर को खींचना ज्यादा आसान है या फिर धकेलना ज्यादा आसान है। चलिए देखते हैं। तो बढ़ते हैं बेटा अपना कि क्या आता है कि घास रोलर को खींचना एवं धकेलना, pulling and pushing of our roller, कि रोलर को हम लोग खींचते हैं, खींच, अ, खींचेंगे तब क्या होगा और जब धकेलेंगे तब क्या होगा। तो सबसे पहला केस पढ़ते हैं कि हम लोग क्या करते हैं, किसी भी रोलर को खींचते हैं। क्या करते हैं, किसी भी रोलर को खींचते हैं, मतलब खींच रहे हैं, ऐसे करके रोलर पकड़ लिया, ट्रॉली बैग पकड़ लिया और उसको आगे की तरफ एफ फोर से खींच रहे हैं, तब देखते हैं क्या होता है। हाँ या ना? चलिए बनाते हैं डायग्राम। तो डायग्राम सबसे इंपॉर्टेंट होता है बेटा, ठीक है। यहाँ पर बनाते हैं, ये एक मान लेते हैं ये सरफेस है हमारा, क्या है, सरफेस है, और इस सरफेस पर मैंने क्या बना दिया बेटा, एक रोलर बना दिया। मैंने उस रोलर को ऐसे सर्कुलर आर्बिट में दिखा रहा हूं जिससे आप देख पाए, ठीक है। एक्चुअली रोलर एक सर्किल है, मैंने बना दिया, ठीक है, ओके सर। अब मान लेते हैं इस रोलर का, ये जो रोलर है, ठीक है, इस ये, ये रोलर है, इस रोलर के केंद्र से नीचे की तरफ एक एमजी फोर्स लग रहा होगा, बिल्कुल सर, और ऊपर की तरफ एक रिएक्शन फोर्स लग रहा होगा आर, बिल्कुल सर। हमने कहा कि ये इस रोलर को एफ फोर से हम लोग खींचते हैं, तो हम लोग इधर किसी भी थीटा कोण पर, कितने कोण पर, थीटा कोण पर एफ फोर्स लगा के इसको खींच रहे हैं। समझ में आया? बिल्कुल सर। अब ये एफ फोर्स, अब ये कैसे इधर से हम लोग पकड़ के खींच रहे हैं, किधर पकड़े, इधर से पकड़ के खींच रहे हैं, मोशन किस डायरेक्शन में हो रहा है, इस डायरेक्शन मोशन हो रहा है, तो फ्रिक्शन फोर्स किस डायरेक्शन लगेगा बेटा, इधर की तरफ हम चल रहे हैं तो फ्रिक्शन फोर्स किधर लगेगा, अपोजिट डायरेक्शन में, इधर की तरफ क्या लगेगा, फ्रिक्शन फोर्स लगेगा। हाँ या ना? बिल्कुल बेटा।
अब क्या देखेंगे, ये जो F है, जो फोर्स लगा रहे हैं हम लोग, खींच रहे हैं, ये फोर्स ना तो हॉरिजॉन्टल है ना ही वर्टिकल है। देखो ऐसा तिरछा रखा है, ना तो तल के लंबवत है, हॉरिजॉन्टल है सॉरी, और ना ही वर्टिकल है। तो इस F के दो कंपोनेंट कर लेंगे, क्या कर लेंगे, दो कंपोनेंट कर लेंगे, एक हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन में और एक हम लोग कर लेंगे वर्टिकल डायरेक्शन में। समझ में आया, हाँ या ना? जो थीटा के पास होगा उसको क्या लेंगे, कॉस थीटा लेंगे, और जो थीटा के दूर होगा उसको साइन थीटा लेंगे। तो ये थीटा के पास है तो यहां पर हो जाएगा कि F कॉस थीटा ऊपर की तरफ, और जो थीटा से दूर है यह हो जाएगा F साइन थीटा। कोई दिक्कत परेशानी हाँ या ना सर नहीं होनी चाहिए। समझ में आया? अब क्या करेंगे सर, हम लोगों को फ्रिक्शन फोर्स ने बताना है कि कितना फ्रिक्शन फोर्स लग रहा होगा। तो हम लोग क्या करेंगे, फोर्स को बैलेंस कर देंगे। आप देख रहे हो फ्रिक्शन फोर्स किसके इक्वल हो, F cos F sine theta के इक्वल है, तथा आर कॉस आर प्लस ऊपरी की तरफ आर भी लग रहा है, ऊपरी की तरफ एफ कॉस थीटा भी लग रहा है, तो R plus F cos theta किसके इक्वल है सर, एम जी के इक्वल है। तो कर देते हैं सर, ठीक है। इक्विलिब्रियम के जब पढ़ लेते हैं थोड़ा, कहा क्या गया, का, क्या कहा गया है कि माना एक ऐसी स्थिति जिसमें एम द्रव्यमान के एक रोलर की धुरी ओ पर परिणामी एफ का बल जो ऊर्ध्वाधर से थीटा कोण बनाता है लगाया जाता है। रोलर का बल आरेख चित्र में प्रदर्शित है। कहां पर है, चित्र में प्रदर्शित है। रोलर पर ऊर्ध्वाधर दिशा में लग रहे बलों के संतुलन के लिए, कहां पर, ऊपर की तरफ जो लग रहा है, क्या लग रहा है, हम बोल रहे हैं कि sir R plus F cos theta, F cos theta किसके इक्वल है, एम जी के इक्वल है। हमें सर क्या निकालना है, रिएक्शन फोर्स बताना है, आर निकालना है। तो सर आर को यहीं रखा रहने दो, इसको उधर की तरफ भेज दो, क्या बोलोगे, M G minus F cos theta. कोई दिक्कत परेशानी नहीं बेटा। आर क्या होता है हमारा, आर, आर क्या होता है बेटा, हमको पता है कि sir F S equals to mu S R होता है, हाँ या ना? बिल्कुल sir, F S equals to क्या होता है, म्यू एस आर होता है। तो क्या हम लोग सर आर की जगह हम लोग क्या लिख सकते हैं, आर की जगह हम लोग sir F S upon mu S लिख सकते हैं। बिल्कुल सर लिख सकते हो। तो आर की जगह हम लोग क्या लिख सकते हैं कि F S upon mu S, कोई दिक्कत परेशानी, equals to M G minus F cos theta. समझ में आया, हाँ या ना? बिल्कुल सर। हमें किसकी चाहिए, फ्रिक्शन फोर्स चाहिए, एफ एस की वैल्यू चाहिए। तो हम लोग इधर लिख देते हैं बेटा कि F S equals to mu S को उधर भेज दें तो म्यू एस और ब्रैकेट के अंदर M G minus F cos theta, F cos theta. कोई दिक्कत परेशानी, हाँ या ना बताइए। तो बेटा इतना फ्रिक्शन फोर्स लगेगा जब हम लोग किसी रोलर को खींचेंगे। ट्रॉली बैग को ऐसे पकड़ते हैं, ऐसे ही तो बढ़ते हैं, जब हम लोग खींचेंगे तो इतना फ्रिक्शन फोर्स लगेगा। समझ में आया, कोई दिक्कत परेशानी नहीं है। जल्दी से ले लीजिए स्क्रीनशॉट और फिर बढ़ते हैं हम लोग आगे की तरफ। जल्दी से लीजिए स्क्रीनशॉट इसका।
ले लिया स्क्रीनशॉट? ओके प्यारे बच्चों, चलिए करते हैं ऑल क्लियर। अब देखते हैं सर नेक्स्ट क्या कह रहा है कि जब हम किसी रोलर को अब धकेलते हैं, ऐसे करके पुश करके धक्का दे रहे हैं, मतलब ट्रॉली बैग है हमारा और उस ट्रॉली बैग को आगे की तरफ धकेल रहे हैं, तब फ्रिक्शन फोर्स क्या होगा। तो कहा गया है कि माना एक दूसरी अवस्था जिसमें कि रोलर को समान परिणाम उसी फोर्स से, समान फोर्स से फोर एफ का बल, बल पहले की ही दिशा में ऊर्ध्वाधर से थीटा कोण पर लगाया जाता है, जिससे ढकेला जाता है। तो बनाते हैं सर, डायग्राम बना लेते हैं इसका। कहा गया है कि एक क्या है, एक सरफेस है, थोड़ा नीचे बनाते हैं, एक सरफेस है, सही है सर। इस पे क्या बना दिया हमने, एक रोलर बना दिया, ठीक। जैसे ही सर इस पर रोलर बनाया तो हमने कहा कि सर नीचे की तरफ, नीचे की तरफ क्या लगेगा, एक एमजी फोर्स लगेगा, बिल्कुल सही बात सर। ऊपर की तरफ एक रिएक्शन फोर्स लगेगा, बिल्कुल सही बात सर। और हमने कहा कि सर यहाँ पर हम लोग क्या कर रहे हैं कि इसके सेंटर पे एक एफ फोर्स लगा रहे हैं, नीचे की तरफ धकेल रहे हैं। देखो एरो देखना, एफ फोर्स नीचे की तरफ लगाया, हाँ या ना, ठीक है। अब ना तो ये, ये जो, अ, एफ है, ये एफ है, इस एफ के अब कितने कंपोनेंट हो जाएंगे, दो कंपोनेंट हो जाएंगे, एक हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन और दूसरा वर्टिकल डायरेक्शन में। भाई इसको नीचे की तरफ हम खींच रहे हैं तो क्या बोलेंगे, इस एफ के दो कंपोनेंट हो जाएंगे। कितने बेटा, एक इसको हम कंपोनेंट को दूसरे कलर से करते हैं, व्हाइट से। क्या इस एफ के दो कंपोनेंट हो जाएंगे, एक हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन में और एक वर्टिकल डायरेक्शन में। कोई दिक्कत परेशानी सर नहीं होगी, समझ में इतना आया, ठीक है सर, ठीक है। अब यहाँ पर मान लेते हैं थीटा कोण बना रहा है, कितना कोण बना रहा है, थीटा कोण बना रहा है, तो हम लोग यहाँ पर क्या बोलेंगे कि सर कि कितने, देखो क्या बोला है कि मान लेते हैं थीटा ही कोण पर ऊर्ध्वाधर से थीटा का कोण बना रहा है, ये कितना बना रहा है, थीटा कोण बना रहा है, ठीक है। तो ये क्या हो जाएगा सर, एफ साइन थीटा, और यहाँ पर क्या हो जाएगा, एफ कॉस थीटा। कोई दिक्कत परेशानी सर नहीं होगी, ठीक। बढ़े, अब क्या करना है सर, दोनों को इक्वल कर देना। इधर की तरफ धक्का दे रहा है, इधर की तरफ धक्का दे रहा है, तो बेटा फ्रिक्शन फोर्स किधर की तरफ लगेगा, इधर की तरफ एफ एस लगेगा। हमें क्या करना है, दोनों को इक्वल कर देना है, आर को इक्वल कर देना किससे, M G, F cos theta के साथ इक्वल कर देना। तो क्या बोलेंगे सर कि R equals to M G plus F cos theta, और यहाँ पर क्या हो जाएगा बेटा, एफ एस, क्या होता है, R equals to F S upon mu S होता है, that is M G plus F cos theta. और यहाँ पर हमें क्या चाहिए बेटा, एफ एस की वैल्यू चाहिए, तो क्या हो जाएगा आ, सर, इसको क्या करेंगे हम लोग, म्यू एस को उधर भेज देंगे, तो म्यू एस ब्रैकेट के अंदर M G plus F cos theta. समझ में आया क्या? तो बेटा ये क्या आ गया, दूसरा फ्रिक्शन फोर्स आ गया जब उसको खींचेंगे। तो आप दोनों में अगर देखें, जब हम लोग धकेल रहे हैं, क्या कर रहे हैं, धक्का दे रहे हैं, तो mg में एफ कॉस थीटा ऐड हो रहा है, लेकिन जब हम लोग उसको खींच रहे थे तब mg में एफ कॉस थीटा माइनस हो रहा था। क्या हो रहा था, एफ कॉस थीटा माइनस हो रहा था। सर इसका मतलब क्या है, तो प्यारे बच्चों इसका मतलब ये है कि आ, किसी भी चीज को ढकेलना कठिन होता है कंपेयर टू उसको खींचना, इसीलिए हम लोग ट्रॉली बैग को कैसे करते हैं, खींचते हैं, ऐसे करके खींचते हैं। समझ में आया? हाँ या ना? चलिए बेटा ठीक है, बढ़े आगे, ठीक बढ़ते हैं आगे और देखते हैं सर नेक्स्ट क्या कह रहा है कि समीकरण एक व समीकरण दो से घर्षण बल एफ एस व एफ एस डैश की अगर तुलना की जाए तो स्पष्ट है कि F S dash greater than F S होगा, अतः घास रोलर को खींचने की अपेक्षा धकेलना ज़्यादा कठिन होगा। कि हम लोग खींचना तो आसान होगा, ऐसे करके खींचना आसान होगा, लेकिन उसको ढकेलना कठिन होगा। हाँ या ना? वास्तव में ढकेलने के लिए आरोपित बल F का एक घटक F cos theta mg की दिशा में कार्यरत कर, कार्यरत होने के कारण सतह पर लग रही प्रतिक्रिया R2 का मान बढ़ा देता है, जिसके, जिससे घर्षण बल एफ एस डैश स्वतः ही बढ़ जाता है। ठीक है, तो एफ कॉस थीटा ऐड हो गया था, इसी के कारण हम लोगों को ढकेलना कठिन हो रहा था। कोई दिक्कत परेशानी सर नहीं होगी, जल्दी से ले लीजिए स्क्रीनशॉट और फिर बढ़ते हैं आगे की ओर। जल्दी से लीजिए स्क्रीनशॉट प्यारे बच्चों, इसका ले लिए स्क्रीनशॉट। ओके सर, चलिए बढ़ते हैं आगे की तरफ और अब देखते हैं सर कि हम लोग कैसे किसी भी घर्षण को कम कर सकते हैं। क्या देखेंगे कि कैसे किसी भी घर्षण को कम कर सकते हैं, मेथड्स ऑफ रिड्यूसिंग फ्रिक्शन। चलिए, परिणाम से अधिक घर्षण सदैव हानिकारक है, अतः इसे कम करने की कुछ विधियां अधोलेखित हैं। आपको पता है कि घर्षण जब ज़्यादा हो जाता है तब चीज़ें फटने लगती हैं, जैसे टायर है, ठीक है, आप ऊबड़ खाबड़ रोड पर अपनी बाइक रोज रोज चलाओ तो क्या होगा, टायर फट जाएगा। हाँ या ना? अगर ऊबड़ खाबड़ रोड पर आप रोज चलो तो आपकी चप्पल या फिर जूते भी फट जाएंगे। हाँ, तो हम लोगों को ना तो कम फ्रिक्शन रखना, अगर कम फ्रिक्शन है तो आप स्लिप हो जाओगे, तो ना तो कम फ्रिक्शन रखना होता है ना ही ज़्यादा फ्रिक्शन रखना होता। तो क्या लिमिट का फ्रिक्शन रखें जिससे हम लोग फ्रिक्शन को रिड्यूस कर सकते हैं या फिर उसको मेंटेन कर सकते हैं। देखिए क्या कि अगर फ्रिक्शन को हमको रिड्यूस करना है तो हम लोग पॉलिश करके, क्या किसी भी सरफेस पर अगर पॉलिश कर देते हैं तो घर्षण कम हो जाता है। तथा दूसरा, स्नेहक का उपयोग करके बाय यूजिंग लुब्रिकेंट, कि हम लोग वैसलीन या फिर कोई भी लुब्रिकेंट लगा देते हैं, ऑयल लगा देते हैं, ग्रीस लगा देते हैं, ठीक है, तो इससे भी हम लोग क्या करते हैं, ग्रीसिंग की जाती है, ऑयलिंग की जाती है, जिससे क्या किया जाता है, फ्रिक्शन फोर्स को कम कर दिया जाता है। तीसरा क्या है, उपयुक्त निर्माण सामग्री का उपयोग करके बाय यूजिंग सुटेबल मटेरियल्स, हम लोग मटेरियल का सही चुनाव करके भी फ्रिक्शन को कम कर सकते हैं। हाँ या ना? ओके सर। बॉल बेयरिंग का प्रयोग करके by using ball bearings, sir ball bearings का यूज करके, जैसे आपने देखा होगा आ, कि साइकिल के पहियों में छर्रे पड़े होते हैं, गोल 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 छर्रे पड़े होते हैं। मशीन में दो, दो मशीनें होती हैं ऐसे करके एक के ऊपर एक होती है, तो उसमें छर्रे पड़े होते हैं। वो छर्रे क्या करते हैं, वो फ्रिक्शन को कम कर सकते हैं। तो बॉल बेयरिंग का यूज करके भी हम लोग फ्रिक्शन को कम कर सकते हैं। हाँ या ना? तो जल्दी से ले लीजिए स्क्रीनशॉट और फिर बढ़ते हैं हम लोग नेक्स्ट की तरफ। जल्दी से लीजिए इसका स्क्रीन।
ओके बेटा, ले लिया स्क्रीनशॉट। चलिए सर, ले लिया स्क्रीनशॉट, तो बढ़ते हैं आगे की तरफ, इसको करते हैं all clear. Sir all clear ही है, देखते हैं क्या देख रहे हैं सर। हम लोग देख रहे हैं सर्कुलर मोशन को। क्या देख रहे हैं? सर्कुलर मोशन को। सर्कुलर मोशन कैसा सर्कुलर मोशन? आपने देखा होगा कि रोड पे हमारी कई सारी रोड्स ऐसी होती हैं जो टर्न होती हैं। कैसी होती हैं? घुमावदार होती हैं। हमेशा रोड सीधी ही नहीं चली जाती है। रोड हो गया, रेलवे ट्रैक हो गया, अपने पथ को चेंज करने के लिए, डायरेक्शन को चेंज करने के लिए हम क्या करते हैं, रोड को हल्का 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 घुमाते चले जाते हैं। अगर रोड घूम रही है तो हम लोग उसके ऊपर कार चलाएंगे, बाइक चलाएंगे, या फिर ट्रेन की पटरियां अगर घूम रही हैं तो उसके ऊपर ट्रेन चला चलेगी, हाँ या ना, तो वो भी सर्कुलर पथ पर घूमेगी, बिल्कुल सर। और जब सर्कुलर पथ पर घूमती है तो हम लोगों को क्या निकालना पड़ेगा कि सर वो किस वेलोसिटी, अगर सर्कुलर पथ पे कोई भी चीज घूमती है तो उसके ऊपर एक फोर्स लगता है, आपको भी पता है कौन सा, अभिकेंद्रीय बल। कौन सा बल लगता है? अभिकेंद्रीय बल लगता है, हाँ या ना। F equals to M V square upon R. तो हम लोग देखेंगे कि जब भी कोई चीज सर्कुलर ऑर्बिट में घूमती है तब उसके ऊपर एक बल लगता है, और वो हमेशा बल कैसा होता है, सेंटर की तरफ होता है। इसी को क्या बोलते हैं, अभिकेंद्रीय बल बोलते हैं। तो देखते हैं सर इसी अभिकेंद्रीय बल की मदद से हम लोग कैसे बताएं कि वो किस किस कोण से, किस एंगल से, किस वेलोसिटी से वो कार या फिर बस घूमे जिससे उसको पर्याप्त अभिकेंद्रीय बल मिल जाए और वो इधर उधर भटके ना। चलिए सर बात करते हैं कि हमने अध्याय तीन में हम लोग पुराना पढ़ चुके हैं, यूनिफॉर्म सर्कुलर मोशन वहां पर पढ़ा था, यहां पर अब सर्कुलर मोशन पढ़ रहे हैं। क्या हमने अध्याय तीन में यह देखा है कि आर त्रिज्या के किसी वृत्त में एक समान चाल v से गतिमान किसी पिंड का त्वरण v स्क्वायर बटे आर वृत्त के केंद्र की ओर निर्दिष्ट होता है। द्वितीय नियम के अनुसार इस त्वरण को प्रदान करने वाला बल, हमें पता है बेटा क्या कि जब भी कोई ऑब्जेक्ट, जब भी कोई ऑब्जेक्ट सर्कुलर पाथ पर गोल गोल वृत्ताकार पथ पर घूमता है एक समान वेग से, तब सेंटर की तरफ, तब सेंटर की तरफ उसका त्वरण वेग कितना होता है बेटा, उसका त्वरण कितना होता है, we square upon are हम लोग जानते हैं। अब न्यूटन का द्वितीय नियम क्या कहलाता है सर, उस पिंड के पास द्रव्यमान भी होगा तो F equals to M A, तो द्रव्यमान का त्वरण के साथ मल्टीप्लाई करा देंगे तो जो बल आता है उसी बल को क्या बोलेंगे, अभिकेंद्रीय बल, that is M V square upon R. और ये हमेशा ये बल कैसे लगता है, सेंटर की तरफ लगता है। कैसे लगता है, सेंटर की तरफ लगता है। तो बोला है कि जहां एम पिंड की, एम पिंड की क्या है, द्रव्यमान है, संहिति है, केंद्र की ओर निर्दिष्ट इस बल को अभिकेंद्रीय बल कहते हैं। क्या कहते हैं कि हमेशा ये बल सेंटर की तरफ लगता है तथा इसको क्या बोलते हैं, अभिकेंद्रीय बल बोलते हैं। डोरी की सहायता से वृत्त में घूर्णन करने वाले पत्थर को डोरी में तनाव अभिकेंद्रीय बल प्रदान करता है। सूर्य के चारों ओर किसी ग्रह की गति के लिए आवश्यक अभिकेंद्रीय बल सूर्य के कारण उस ग्रह पर लग रहे गुरुत्वाकर्षण से मिलता है। किसी क्षैतिज सड़क पर कार को वृत्तीय मोड़ लेने के लिए आवश्यक अभिकेंद्रीय बल घर्षण प्रदान कराता है। हमने बोला बेटा आपको ये प-, ये चीज़ पता चल गई कि जब भी कोई चीज़ सर्कुलर ऑर्बिट में गोल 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 घूमती है तो उसके सेंटर की तरफ एक फोर्स लगता है, जिस फोर्स को हम लोग अभिकेंद्रीय बल कहते हैं। फोर्स हमेशा अकेला कभी नहीं लगेगा, बल हमेशा अकेला नहीं लगता, पेयर के साथ लगता है। तो इस अभिकेंद्रीय बल को कौन प्रोवाइड कराएगा? जैसे सूर्य के आसपास अर्थ घूमती है तब भी अभिकेंद्रीय बल लगता है, लेकिन अब इस अभिकेंद्रीय बल को कौन प्रोवाइड करा रहा है? गुरु-, गुरुत्वाकर्षण बल। कौन? गुरुत्वाकर्षण बल की अर्थ के पास भी मास है और सूर्य के पास भी मास है, और दो मास हमेशा अट्रैक्ट करते हैं, ऐसा न्यूटन ने बोला था। तो उस अभिकेंद्रीय बल को कौन प्रोवाइड करा रहा है? गुरुत्वाकर्षण बल। लेकिन अब यहां पर जब हम लोग कार से घूमते हैं, जैसे, अ, एक टर्न है ऐसे करके हमारी सड़क ऐसे करके सीधी जा, अरे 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 हमारी सड़क मान लेते हैं कुछ इस तरीके से जा रही थी और ऐसे करके थोड़ी दूर पर टर्न हो गई, ठीक है। अरे सर कैसे बना रहे हो, ठीक है, ये टर्न हो गई। तो जहां पर ये ऐसा करके टर्न हुई है तो क्या ले रही है? सर्कुलर ऑर्बिट ले रही है। अब इस टर्न पर, टर्निंग पॉइंट पर क्या आएगा? जब कोई चीज ऐसे करके घूमेगी तो सर्ववृत्ताकार पथ पर घूम रही है, मतलब अभिकेंद्रीय बल आएगा। लेकिन ये अभिकेंद्रीय बल प्रोवाइड कौन कराएगा? साहब हम कौन सा चैप्टर पढ़ रहे हैं? घर्षण बल पढ़ रहे हैं। तो इस अभिकेंद्रीय बल को कौन प्रोवाइड कराएगा? घर्षण बल। घर्षण बल प्रदान करेगा अभिकेंद्रीय बल। समझ में आया? हाँ या ना? तो हमें पता चलता है कि हमेशा जब भी कोई चीज़ सेंटर की, जब भी कोई चीज़ गोल गोल घूमती है तो उसकी सेंटर की तरफ एक फोर्स लगता है, उस फोर्स को बोलते हैं अभिकेंद्रीय बल। उसका, उसका म-, जो फॉर्मूला होता है M V square upon R होता है। कोई दिक्कत परेशानी नहीं। चलिए सर बढ़ते हैं आगे की तरफ। अब हम लोग देखेंगे किसी समतल, आ, सड़क पर, क्या देखेंगे? किसी सपाट सड़क पर, आ, सड़क तथा किसी ढालू सड़क पर कार की वृत्ताकार गति, आ, गति के नियम के रोचक उदाहरण हैं कि हम लोग अगर किसी ढाल पर चल रहे हैं या फिर समतल पर चल रहे हैं तो वहां पर हम लोग इसको अच्छे से देख सकते हैं। अब हम लोग क्या करेंगे, अब हम लोग किसी समतल सड़क पर कार की गति देखेंगे। क्या देखेंगे कि समतल कोई सीधी सड़क है, वहां पर जब हम लोग समतल सड़क है, प्लेन सड़क है, लेकिन टर्न हो रही है। क्या हो रही है? टर्न हो रही है। जैसे हम लोग मान लेते, इसको हम लोग बोल देते हैं bending of, bending of cyclist. क्या बोल देते हैं इंग्लिश में? Bending of cyclist. सर ये क्या कहता है, ये क्या है? अब देखो कोई अगर प्लेन रोड है, कैसी रोड है? प्लेन रोड है, ऐसे प्लेन रोड है, ठीक है, और वो टर्न है, कैसी है? घूमी हुई है। अब हम साइकिल चला रहे हैं, क्या चला रहे हैं? साइकिल चला रहे हैं। आपने अनुभव किया होगा साइकिल या फिर बाइक चला रहे हैं तो जब हम लोग किसी भी टर्न पर, घुमावदार रोड पर घूमते हैं तो ऑटोमेटिक हम अपनी साइकिल या फिर बाइक को हल्का सा झुका लेते हैं और आराम से झुक जा, आराम से घूम जाते हैं। सर क्यों झुका लेते हैं? क्यों झुका लेते हैं? इसलिए झुका लेते हैं कि हमको पर्याप्त अभिकेंद्रीय बल मिल जाए जिससे हम आसानी से घूम जाएं, या फिर हम अपनी वेलोसिटी को, वेग को नियंत्रित कर लेते हैं। ऐसा, ऐसा नहीं करते जब हम, आपको, आपने सुना होगा कि मोड़ पर, ज़्यादा तेजी से नहीं, कार या अरे बाइक या फिर साइकिल को घुमाना मुड़ाना चाहिए। अगर मोड़ है, रोड टर्न है जहां पर और आप बहुत तेज से मुड़ा रहे हैं तो आप क्या हो जाएगा, रोड के का बाहर चले जाओ, हाँ या ना, आउट ट्रैक, ट्रैक के आउट हो जाओ, ठीक है। तो अब हम लोग देखेंगे क्या वो मैक्सिमम वेलोसिटी होनी चाहिए या फिर क्या वो मैक्सिमम एंगल होना चाहिए जिससे हम लोग आसानी से आसानी से एक समतल रोड पर घूम सकते हैं, कोई दिक्कत परेशानी नहीं। चलिए बेटा करते हैं, इसको क्या बोलते हैं, वेंडिंग ऑफ साइकिलिस्ट भी बोलते हैं। देखिए मान लेते हैं ये हमारी रोड है, कुछ इस तरीके से ऐसी रोड है हमारी, ठीक है, ठीक। इस पर एक कार है, क्या है बेटा, एक एक ऑब्जेक्ट है, ऐसे करके बना लेते हैं, एक हमारी कार है, ठीक है सर, ये कार है, कछुआ जैसी लग रही है, ठीक है, ये घूम रही है, ठीक है। इसकी प्रवृत्ति क्या है, इसकी प्रवृत्ति है सीधी जाना, लेकिन ये क्या करेगी, ऐसे करके घूमेगी, बिल्कुल। मान लेते हैं इसके सेंटर से जो इसकी रेडियस है वो आर है, कितनी है, आर है। अब ये जब घूम रही है तो बेटा क्या लगेगा, अब यहां पर हम लोग कार के अंदर बैठे हैं, कहां पर बैठे हैं, कार के अंदर बैठे हैं, तो एक अंदर की तरफ अभिकेंद्रीय बल तो लगेगा, लेकिन एक छद्म बल दैट इज स्यूडो फोर्स भी लगेगा, जो कि बिल्कुल विपरीत दिशा में बाहर की तरफ लगेगा, उसको बोलते हैं अपकेंद्रीय बल। क्या बोलते हैं, अपकेंद्रीय बल, ठीक है। तो एक बाहर की तरफ फोर्स लगेगा जिसका नाम होगा अपकेंद्रीय बल, M V square upon R. तो हम लोग यहां पर अभिकेंद्रीय बल की तरह क्या लेंगे, अपकेंद्रीय बल लेंगे, क्योंकि हम लोग टर्न ले रहे हैं। यहां तक समझ में आया? बिल्कुल सर समझ में आया, ठीक, कोई दिक्कत परेशानी नहीं। अब जरा इसका फ्री बॉडी डायग्राम बना लेते हैं इधर की तरफ, कि मान लेते हैं हमारे पास एक समतल सड़क है, ठीक है, और इसके ऊपर एक हमारी कार है, क्या है, एक कार है, ठीक है सर। अब इस कार को नीचे mg खींच रहा है, बिल्कुल सर खींच रहा होगा, ठीक है सर। ऊपर की तरफ एक रिएक्शन फोर्स R लग रहा है, बिल्कुल लग रहा होगा सर। आ, इधर की तरफ क्या लग रहा था सर, जब हम लोग घूम रहे थे, टर्न ले रहे थे, तो बाहर की तरफ M V square upon R एक, एक क्या लग रहा था बेटा, एक रिएक्शन, एक अभिकेंद्रीय, अपकेंद्रीय बल लग रहा था, सेंट्रीफ्यूगल फोर्स लग रहा था। अब ये कार जब घूम रही है तो बेटा क्या होगा, इधर की तरफ एक फ्रिक्शन फोर्स एफ एस भी लगेगा, हाँ या ना? बिल्कुल सर लगेगा फ्रिक्शन फोर्स, बिल्कुल लगेगा, ठीक है। अब हम लोग क्या करेंगे बेटा, आ, हम लोग इसको बैलेंस कराएंगे। क्या करेंगे, फ्रिक्शन फोर्स किसके इक्वल है, M V square upon R के इक्वल है, आर किसके इक्वल है, एम जी के इक्वल है। जरा इसको हम लोग कंपेयर करा देते हैं, क्या करा देते हैं, कंपेयर करा देते हैं। आइए सर, कंपेयर कराने पर हम लोगों को क्या मिलेगा, हम लोग बोलेंगे, एक मिनट देखिए क्या बोलेंगे कि sir F S equals to friction force किसके इक्वल है, M V square upon R के इक्वल है, F S equals to M V square upon R, हाँ या ना, ओके सर। और हमारा जो रिएक्शन फोर्स है आर किसके इक्वल है, एम जी के इक्वल है, सही है, बिल्कुल सर सही है, ठीक। अब देखिए बेटा, अब एफ एस इक्वल्स टू क्या होता है, बट सर, बट बट हम यहाँ पर लिख लेते हैं एम मैक्सिमम। क्या लिख लेते हैं बेटा? एम मैक्सिमम हमें निकालनी है, मैक्सिमम वेलोसिटी निकालनी है। क्या निकालनी है? मैक्सिमम वेलोसिटी निकालनी है। आइए बेटा, बट हम लोग जानते हैं कि sir F S equals to क्या होता है? म्यू एस आर होता है, हाँ या ना? बिल्कुल सर। और लेकिन आर किसके इक्वल आया? एम जी के इक्वल आया, तो हम लोग लिख सकते हैं सर आर की जगह क्या लिख सकते हैं? एम जी लिख सकते हैं। जरा ये वाली वैल्यू उठा के ऊपर वाले में रख देते हैं, इसको इक्वेशन पहली डाल देते हैं, तो रखते हैं बेटा क्या आ जाएगी, put the value of, put the value of F S in equation first. जैसे ही रखते हैं तो क्या आ जाएगा बेटा, देखिएगा क्या आता है। देखिए जैसे ये वैल्यू रखेंगे तो सर यहां पर रख देते हैं mu S M G equals to M V square, और ये मैक्सिमम है, अपॉन are. कोई दिक्कत परेशानी नहीं बेटा, जो कट रहा है उसको काट देंगे बड़े अच्छे तरीके से। सर क्या कट रहा है? सर एम से एम कट रहा है और कुछ नहीं कट रहा है। बिल्कुल सर, हमको क्या चाहिए? We square की वैल्यू चाहिए, तो V square maximum equals to, बेटा आर को इधर भेज देंगे तो आ जाएगा म्यू एस आर जी, कोई दिक्कत परेशानी नहीं बेटा। रूट हटा, स्क्वायर हटा देंगे तो ऊपर रूट चढ़ जाएगा, तो v equals to root के अंदर म्यू एस आर जी। समझ में आया? मतलब सर अगर हम लोग इस वेलोसिटी से, इस वेलोसिटी से चलते हैं तो हमारी बॉडी आराम से टर्न ले लेगी बिना, अ, गिरे, बिना गिरे आराम से टर्न ले लेगी। जल्दी से ले लेंगे स्क्रीनशॉट इसका, फिर बढ़ते हैं सर आगे की तरफ। जल्दी से लीजिए स्क्रीनशॉट इसका। ले लिया स्क्रीनशॉट? हाँ या ना बताइए जरा। ले लिया, चलिए सर ठीक है। अब करते हैं सर नेक्स्ट, इसको कर, करते हैं ऑल क्लियर। अब क्या देखते हैं सर, ढालू सड़क पर कार की गति देखते हैं। क्या सर कि हम लोग मान लेते हैं ये साइकिलिस्ट था, वेंडिंग ऑफ साइकिलिस्ट था। अब हम सर ढालू सड़क पर देखें, ढालू सड़क का मतलब है सर कि एक ऐसी सड़क है कि जैसे हम, हमारी कार है, बस है, ट्रेन है, अब जब ये टर्न करती हैं, जैसे साइकिल हम लोग थोड़ा सा झुका लेते हैं, ब-, अपनी बाइक थोड़ा सा झुका लेते हैं, ऐसे बस और कार तो थोड़ा सा झुक नहीं पाएगी, लेकिन इनको भी घूमना है, रोड से टर्न लेना है। तो इसलिए साइंटिस्ट लोगों ने दिमाग लगाया, उन्होंने क्या किया कि क्यों ना हम लोग जहां पर रोड घूमती है वहां पर रोड का जो बाहरी सिरा होता है उसको हल्का सा उठा दें कंपेयर टू अंदरूनी छोर से। आपने देखा होगा जहां पर रोड शार्प टर्न होता है तो रोड का जो बाहरी सिरा होता है वो हल्का सा उठा होता है कंपेयर टू, अ, इनर वन से। हाँ या ना, समझ में आया? तो इसकी मदद से हम लोग देखेंगे कि कितने एंगल से कितना एंगल, मतलब ऐसे करके झुकाएंगे तो कुछ ना कुछ यहाँ से थीटा एंगल बनेगा समतल से, बिल्कुल कि एंगल भी निकालेंगे, थीटा की वैल्यू भी निकालेंगे, और हम लोग निकालेंगे वेलोसिटी भी निकालेंगे। क्या निकालेंगे प्यारे बच्चों?
वेलोसिटी भी निकालेंगे। सर वेलोसिटी क्या होनी चाहिए? ठीक है, चलिए निकालते हैं। तो कहा गया है कि ढालू सड़क पर कार की गति, यदि सड़क ढालू है तो हम कार की व्रातुल्य गति में घर्षण के योगदान को घटा सकते हैं, क्योंकि यहाँ फिर ऊर्ध्वाधर दिशा में कोई त्वरण नहीं है, इसलिए नेट बल शून्य होगा। तो हम लोग क्या करेंगे, हम लोग फ्रिक्शन को नहीं देखेंगे। अगर ढालू सड़क है तो हम लोग घर्षण को हटा सकते हैं, क्योंकि हम लोगों ने क्या किया, हम लोगों ने नेट बल हम लोग वहां पर शून्य कर देंगे, क्योंकि हम लोगों ने एक सड़क के एक छोर को हल्का सा उठा दिया है। चलिए बेटा, इसी को हम लोग बैंकिंग ऑफ ट्रैक भी बोलते हैं, बंकित सड़क। क्या बोलते हैं? बैंकिंग ऑफ ट्रैक, सही है। चलिए इसको करते हैं और ब्लैंक स्लाइड पे करते हैं इसको। आइए बेटा देखिए, ये बना लेते हैं हम लोग बढ़िया सा डायग्राम। ठीक है, मान लेते हैं ये हमारी एक सड़क है, इस सड़क को हमने एक छोर थोड़ा सा उठा दिया और एक छोर कम है। ठीक है, अब इस पर हम लोग क्या कर देते हैं बेटा, इस पर एक ब्लॉक बना देते हैं। क्या बना देते हैं, इस पर एक ब्लॉक बना देते हैं। ओके ठीक है सर, हमने क्या बना दिया, इस पर एक ब्लॉक बना दिया। ठीक है, ब्लॉक क्या कार है इस पर। ठीक है सर, ब्लॉक ना बना के हम लोग कार बना देते हैं इस पर। सर कैसे बनाएंगे कार, देखो ठीक है प्यारे बच्चों, ये क्या है सर, ये हमारी कार है, कोई दिक्कत परेशानी नहीं। ठीक, हमने कार बना दी सर। अब हमने कहा फ्रिक्शन नहीं लेना है, उन्होंने कहा फ्रिक्शन को रिड्यूस कर दो, तो इसके बिल्कुल सेंटर से बेटा नीचे की तरफ क्या लगेगा सर, इसके बिल्कुल सेंटर से नीचे की तरफ एक फ्रिक्शन फोर्स लगेगा। बिल्कुल सर, क्या लगेगा, यहाँ से यहाँ की तरफ क्या लगेगा, एक एम जी फोर्स लगेगा, जिसको हम लोग बोलेंगे एम जी। हाँ या ना? बिल्कुल सर। सर तल के बिल्कुल लंबवत, तल के बिल्कुल लंबवत क्या लगेगा बेटा, ऐसे बिल्कुल तल के लंबवत एक रिएक्शन फोर्स लगेगा। जी हाँ सर, जिसको हम लोग बोलेंगे आर। कोई दिक्कत परेशानी नहीं। अब ये कार घूम रही है तो सर इधर की तरफ, किधर की तरफ एक क्या लगेगा, इस डायरेक्शन में सर, इस डायरेक्शन में क्या लगेगा, जब ये कार घूमेगी तो अपकेंद्रीय बल लगेगा M V square upon R. बिल्कुल सर, तो यहाँ पर इस डायरेक्शन क्या लगेगा, M V square upon R. अब हमने कहा सर घर्षण बल को नहीं लेना है तो फ्रिक्शन को नहीं लेते हैं। अब यहाँ पर देखना ये आर जो है वो ना तो हॉरिजॉन्टल है ना ही वर्टिकल है, तो हम लोग क्या करेंगे, आर के दो घटक कर लेंगे। किसके, आर के दो घटक कर लेंगे। सर एक घटक करेंगे हम लोग हॉरिजॉन्टली और एक घटक करेंगे हम लोग वर्टिकली। किसके करें सर, हमने आर के करे। लिख देते हैं बेटा, मान लेते हैं ये एंगल थीटा है, ठीक है, ठीक है, तो आर के दो घटक हो गए हमारे, एक हो गया आर और एक यहाँ पर भी हो गया आर। ठीक है, मान लेते हैं ये आ, कितना एंगल बना रहा था, थीटा एंगल बना रहा था, ये वाला एंगल अगर थीटा है तो ये हो गया बेटा आर कॉस थीटा और ये वाला हो गया आर साइन थीटा। कोई दिक्कत परेशानी नहीं। अब क्या करेंगे सर, अब हम लोगों को इक्वल कर देना है किसको, M V square upon R को आर साइन थीटा के इक्वल कर देना है, आर कॉस थीटा के इक्वल कर देना है एम जी के, बस और कुछ नहीं करना है। तो हम लोग करते हैं बेटा, चलिए इधर कर दें इसको, एक लाइन कर लेते हैं।
ठीक है सर, करते हैं। क्या करेंगे हम लोग, इक्वल करेंगे तो हम लोग बोलेंगे कि सर एम वी स्क्वायर, यहाँ पर भी मैक्सिमम वेलोसिटी देखेंगे बेटा, M V square upon R equals to किसके इक्वल हो जाएगा सर, आर साइन थीटा के इक्वल हो जाएगा, सही है। होल अपॉन बेटा नीचे क्या करेंगे कि हम लोग एम जी को, किसको बेटा, एम जी को इक्वल कर देंगे किसके, आर कॉस थीटा के, आर कॉस थीटा के इक्वल कर देंगे। इसको डाल देंगे इक्वेशन पहली और इसको डाल देंगे इक्वेशन दूसरी। कोई दिक्कत परेशानी हाँ या ना नहीं होगी। इतना समझ में आया? बिल्कुल सर। यहाँ तक समझ में आया? बिल्कुल सर समझ में आया। ठीक है, अब हम लोगों को क्या करना है बेटा, इसको सॉल्व करना है। सॉल्व करने के लिए क्या करेंगे कि हम लोग देखते हैं कितना कोण बनाए, कितना एंगल कोण बनाए जिससे हमारी कार आसानी से घूम जाए। मतलब हम लोग अपने सड़क को कितना हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन से कितना उठा दें ऊपर, एक सिरे को कितना ऊपर कर दें कि हमारी कार आराम से घूम जाए। तो हमें थीटा की वैल्यू चाहिए, तो हम लोग क्या करेंगे, इक्वेशन पहली को इक्वेशन दूसरे से डिवाइड करा देंगे। तो क्या बोलेंगे, equation first divide by equation two. जैसे ही डिवाइड कराएंगे प्यारे बच्चों क्या आएगा देखिए जरा कि सर एम वी स्क्वायर ये मैक्सिमम है upon M V square upon R whole upon M G equals to R sine theta upon R cos theta. कोई दिक्कत परेशानी हाँ या ना बताओ बेटा? नहीं, यहाँ तक कोई दिक्कत परेशानी नहीं होगी। कुछ कट रहा है? बिल्कुल सर, जो कटे उसको काट देना बेटा। एम से एम कट गया, ठीक है, ये वाला जी ऊपर की तरफ चला जाएगा, आर से आर कट गया, साइन अपॉन कॉस क्या हो जाएगा, टेन हो जाएगा। तो क्या लिखेंगे हम लोग, हम लोग लिखेंगे बेटा V square max upon R G equals to tan theta. ये क्या आ गया बेटा, टेन थीटा की वैल्यू आ गई। कोई दिक्कत परेशानी नहीं। यहाँ अगर थीटा की वैल्यू निकालें तो बेटा थीटा की वैल्यू क्या आ जाएगी बेटा, आ जाएगी आपकी tan inverse V square upon R G. ये किसकी आ गई, टेन थीटा की वैल्यू आ गई कि अगर हम लोग इस एंगल पर आ, अपने आ, अपने सड़क को झुकाते हैं तो हमारी सड़क, हमारी कार जो है वो आसानी से घूम जाएगी। कोई दिक्कत परेशानी नहीं। जल्दी से ले लीजिए स्क्रीनशॉट इसका और फिर बढ़ते हैं आगे की तरफ। जल्दी से लीजिए स्क्रीनशॉट इसका, बढ़े आगे। चलिए सर, चलिए बढ़ते हैं, स्क्रीनशॉट ले लिया, ठीक। ये टेन थीटा आ गया। अगर सर हमको मैक्सिमम वेलोसिटी भी निकालनी है तो हम यहां से भी वो निकाल सकते हैं। कैसे, देखना जरा, यहां से देखना, वी स्क्वायर इक्वल्स टू, यहां पे दूसरे कलर से करते हैं, देखना बेटा इधर कर देते हैं, तो V square V max equals to क्या हम करेंगे, इस आर जी को उधर भेज दो टेन थीटा के पास, तो क्या आ जाएगा आर जी टेन थीटा, हाँ या ना, बिल्कुल सर आ जाएगा। तो यहाँ से अगर v की वैल्यू चाहिए, मतलब वेलोसिटी चाहिए सर, किस वेलोसिटी से चलें, तो क्या आ जाएगा कि रूट के अंदर, ओके रूट के अंदर आर जी टेन थीटा। तो हम लोग सर वेलोसिटी भी निकाल लेते हैं यहाँ से, और क्या निकाल लेते हैं हम लोग, और सर हम लोग एंगल भी निकाल लेते हैं कि एंगल अगर उतना कर दें तो आराम से हमारी कार घूम जाएगी, अगर हम इस वेलोसिटी से चलते हैं तो आराम से हमारी कार घूम जाएगी, कोई दिक्कत परेशानी नहीं होनी चाहिए। बढ़े आगे, चलिए सर बढ़ते हैं, स्क्रीनशॉट इसका ले लिया होगा, करते हैं ऑल क्लियर, और सर अब हम लोग बढ़ते हैं नेक्स्ट की तरफ। देखिए बेटा समझ में आया, हाँ या ना? ओके। अब देखते हैं बेटा क्या कि यांत्रिकी में समस्याओं को हल करना। क्या करना? यांत्रिकी में समस्याओं को हल करना, that is solving problems in mechanism. कि हम लोग क्या होता है कि बहुत सारे आ, ऐसे एग्जाम्पल्स, ऐसे न्यूमेरिकल होते हैं जिनको अब हम लोगों को समझना है, सॉल्व करना है। सर उसको कैसे सॉल्व करेंगे? तो उसको सॉल्व करने के लिए बहुत सारे जटिल होते हैं, बहुत सारे फोर्सेस लग रहे होते हैं एक ही ब्लॉक पर, का रिएक्शन फोर्स लग रहा है, फ्रिक्शन फोर्स लग रहा है, एमजी फोर्स लग रहा है, ठीक है। एक एक ब्लॉक जैसे ट्रेन का डब्बा, ट्रेन देखिए, ट्रेन, हाँ ट्रेन अगर देखी होगी तो इंजन, इंजन के पीछे एक डब्बा लगा होता है, ऐसे बहुत सारे डब्बे लगे होते हैं। तो इंजन ना सिर्फ एक डब्बा को खींचता, इंजन सारे डब्बों को खींचता है, हाँ या ना। तो वहाँ पर भी पता चल जाता है कि बहुत सारे ऐसे एग्जाम्पल आएंगे। एक आईआईटी का बहुत ही अच्छा सवाल है, पूछा जाता है कि ट्रेन चल रही है 60 किलोमीटर प्रति घंटा की स्पीड से ट्रेन चल रही है और एक एक करके उसके डब्बों को हटा दिया हटा दिया जाए तो इंजन की स्पीड जो होगी वो क्या होगी, हाँ या ना। तो ऐसे हम लोग फ्री बॉडी डायग्राम से इस क्लासिकल मैकेनिज्म में बहुत सारे ऐसे जटिल न्यूमेरिकल्स आते हैं जिनको सॉल्व करने में दिक्कत होती है। तो अब हम लोग क्या करते हैं, उसको एक सिस्टमेटिक वे से सॉल्व करते हैं। तो अब हम लोग देख रहे हैं फ्री बॉडी डायग्राम यहाँ बनाना सीखेंगे और एक हम वीडियो भी लाएंगे आपके लिए कि विदाउट फ्री बॉडी डायग्राम हम लोग ज्ञात कर सकते हैं, किसी भी न्यूमेरिकल्स को सॉल्व कर सकते हैं। आइए सर देखते हैं क्या कहा गया है कि सॉल्विंग प्रॉब्लम्स इन मैकेनिज्म, क्या कि यांत्रिकी के प्रश्नों को क्रमवत सुनिश्चित करने हेतु कुछ स्मरणार्थक बिंदु, that is general tips for systematic solution of problems in mechanism. क्या पॉइंट्स हैं, पढ़ते हैं बेटा। सर्वप्रथम उस पिंड को चिन्हित कर लिया जाना चाहिए जिसकी गति का विश्लेषण किया जाना है। कभी-कभी इस तरह के दो या दो से अधिक और पिंड हो सकते हैं, अतः प्रत्येक पिंड को एक स्वतंत्र पिंड की तरह माना जाना चाहिए। कहा गया है कि हम सबसे पहले हम लोगों को क्या करना है, सबसे पहले हमें उस पिंड या फिर उस बॉडी को चिन्हित कर लेना चाहिए जिसकी हम लोग चाह रहे हैं कि भैया इस पर फोर्स लग रहा है जिसके कारण इस पर गति हो रही है। हाँ, ऐसी केस में कभी-कभी क्या होता है, एक से ज्यादा, दो या दो से ज्यादा भी पिंड हो सकते हैं जिनकी गति होती है। ठीक, फिर उसके बाद क्या करना है प्यारे बच्चों, दिए गए पिंड पर बल आरोपित करने वाली वस्तुएं जो उसके इर्द गिर्द उपलब्ध हैं को भी चिन्हित कर लेना चाहिए। क्या कि कोई अगर वस्तु है, ठीक है, उसके आसपास कितनी वस्तुएं हैं उनको भी चिन्हित कर लेना चाहिए कि वो वस्तुएँ भी उस उस वस्तु पर, मतलब एक हमने एक सेंटर एक चिन्हित कर लिया कि साहब हमें नेट फोर्सेस पर देखना है। अब हम लोग देखेंगे कि उस बल पर, उस वस्तु पर भी जो उसके आसपास जो वस्तुएँ हैं वो भी क्या फोर्स लगा रही हैं, हाँ, तो उनको भी चिन्हित कर लेना है, हाँ या ना? ओके सर। और सर तीसरा पॉइंट क्या है, क्या कि एक उपयुक्त निर्देशन तंत्र का चयन विश्लेषण की प्रक्रिया के लिए अति महत्वपूर्ण है। क्या करना है, अब हमने सब देख लिया, अब हम लोगों को एक कार्टेशियन सिस्टम देखना है, निर्देशन तंत्र देखना है कि किसके सापेक्ष में ये गति हो रही है। तो विदाउट निर्देशन तंत्र हम लोग नहीं इसको सॉल्व कर सकते हैं, तो हम लोगों को एक, एक रेफरेंस फ्रेम लेना पड़ेगा जिसके अंतर्गत हम लोग देखेंगे कि साहब ये गति यहां से यहां तक हो रही है, हाँ या ना? ओके बेटा। फोर्थ, अब चुने हुए निर्देशन तंत्र में एक सुविधाजनक निर्देशन प्रक्रम का चयन करके उसके मूल बिंदु को चयनित कर लें। क्या करना है, अब हम लोगों ने एक कार्टेशियन सिस्टम ले लिया, अब हम लोग एक रेफरेंस पॉइंट को चिन्हित कर लेते हैं, जिससे हम लोग क्या देखते हैं कि अच्छा हम लोग रेफरेंस पॉइंट को चिन्हित कर लिया कि अब सारी चीजें यहां से हम लोग गति देखेंगे कि यहां से ये चीज कितनी बड़ी, यहां से ये चीज कितनी, किस डायरेक्शन में गति कर रही है। तो हम लोगों को क्या कर लेना है, पहले कार्टेशियन सिस्टम को फाइंड आउट करना है, बना लेना है, फिर उसके बाद उस कार्टेशियन सिस्टम में एक रेफरेंस पॉइंट को चिन्हित कर लेना है सुविधाजनक अपने तरीके से। ओके बेटा, अतः अंत में दिए गए पिंड पर कार्य कर रहे समस्त बलों को महत्वपूर्ण मानते हुए बल आरेख या फिर मुक्त फ्री डायग्राम खींच लेना चाहिए, जिससे कि पिंड पर लग रहे बलों के संदर्भ में कोई सुविधा दुविधा शेष ना रहे। अब क्या करना है, अब जितने भी आपके आपने बनाए हैं, चिन्हित किए हैं, उसके बाद उन सभी का फ्री बॉडी डायग्राम आपको बना लेना है। सर फ्री बॉडी डायग्राम क्या होता है, आइए देखते हैं कि जैसे मान लेते हैं मेरे पास आ, इस तरीके से समझो एक ये ब्लॉक है, क्या है प्यारे बच्चों, इस तरीके से, ठीक है, एक ये ब्लॉक रखा है, ठीक है। अब इस ब्लॉक पर फोर्स लग रहा है, एक सर नीचे की तरफ mg फोर्स लग रहा है और सर ऊपर की तरफ आर फोर्स लग रहा है। तो इसका अगर हमें फ्री बॉडी डायग्राम बनाना है तो सबसे पहले क्या करना है कि जो भी सिस्टम है उसको पॉइंट बहुत छोटा ले लेना है। छोटा ले लिया मतलब इस तरीके से पॉइंट साइज ले लिया। तो इस पर कितना लग रहा है सर, नीचे की तरफ mg फोर्स लग रहा है और ऊपर की तरफ सर आ, क्या लग रहा है, आर फोर्स लग रहा है। तो इस, इस इसको बोलते हैं फ्री बॉडी डायग्राम की बहुत जटिल डायग्राम को एक छोटे से पॉइंट के शेप में हम लोग बना देते हैं, उसको क्या बोलते हैं, फ्री बॉडी डायग्राम बोलते हैं, हाँ या ना। जैसे फ्री बॉडी डायग्राम देखो अभी बता देते हैं, एक अभी अभी जो सिस्टम किया था हम लोगों ने कि देखते हैं कि जैसे एक ये है, ठीक है, सिस्टम है, सर्कुलर टर्न वाला सिस्टम देख रहे थे कि जब हमारी कार जो थी वो किसी भी सर्कुलर टर्न पर घूम रही थी, हाँ या ना, ठीक है। जब घूम रही थी तो इधर की तरफ क्या लग रहा था बेटा, इधर की तरफ फ्रिक्शन फोर्स लग रहा था और सर इधर की तरफ अपकेंद्रीय बल लग रहा था M V square upon R, हाँ या ना। और सर नीचे की तरफ क्या लग रहा था, सर नीचे की तरफ एमजी फोर्स लग रहा था और ऊपर की तरफ रिएक्शन फोर्स लग रहा था, ऐसा ही कुछ था। देखो जरा बनाते हैं इस डायग्राम को, बनाते हैं बहुत अच्छी तरीके से कि ऐसे सर मान लेते हैं एक सरफेस है हमारा, ठीक है सर, और सर इस सरफेस पर एक हमारी कार खड़ी है, क्या खड़ी है, एक हमारी कार हमारी खड़ी है, कोई दिक्कत परेशानी सर नहीं, ठीक है। अब ये गोल गोल टर्न पर घूम रही है, तो हमने कहा सर आ, इस डायरेक्शन में क्या लगेगा सर, फ्रिक अभी अपकेंद्रीय बल लगेगा M V square upon R, और ठीक इसके अपोजिट डायरेक्शन में इधर की तरफ क्या लगेगा sir, friction force F S लग रहा होगा, हाँ या ना। अब सर नीचे की तरफ एक एम जी फोर्स लगेगा, हाँ या ना, बिल्कुल सर, और ऊपर की तरफ एक रिएक्शन फोर्स आर लगेगा। अब अब इतने फोर्स लग रहे हैं, चार फोर्स लग रहे हैं, क्या इसका फ्री बॉडी डायग्राम बना सकते हैं? बिल्कुल बना सकते हैं सर। कैसे बनाएंगे देखिए जरा, बहुत आसान है। क्या करना है, इस बस को पॉइंट ऑब्जेक्ट ले लेना, क्या लेना है, पॉइंट ऑब्जेक्ट बस ले लेना है, ठीक है। अब नीचे की तरफ क्या लग रहा है सर, नीचे की तरफ सर एम जी फोर्स लग रहा है, हाँ या ना, ठीक है सर, हाँ। ऊपर की तरफ सर क्या लग रहा है, ऊपर की तरफ रिएक्शन फोर्स लग रहा है सर। इधर की तरफ क्या लग रहा है सर, इधर की तरफ F S force, friction force लग रहा है सर। इधर की तरफ क्या लग रहा है, इधर की तरफ sir M V square upon R लग रहा है। तो देखो हमने क्या किया, एक पहले रेफरेंस कार्टेशियन सिस्टम ले लिया, फिर एक रेफरेंस पॉइंट ले लिया, फिर चिन्हित कर लिया, फिर देख लिया उसके आसपास कितने बल लग रहे हैं और उनकी सबकी दिशा ले ली है, हाँ या ना। अब मैं पूरा पता चल गया, बस इस इन चार के अलावा कोई बल नहीं लग रहा। तो ये क्या है बेटा, ये जो सिस्टम बन के तैयार हुआ इसको हम लोग क्या बोलेंगे, फ्री बॉडी डायग्राम। इसको क्या बोलेंगे, F B D, that is मुक्त पिंड आरेख। कोई दिक्कत परेशानी नहीं। बढ़े आगे, चलिए सर बढ़ते हैं आगे की तरफ और देखते हैं नेक्स्ट। अब क्या करते हैं सर, देख लेते हैं मुक्त पिंड आरेख के लिए कुछ महत्वपूर्ण बिंदु देख लेते हैं। क्या कि पिंड जिसका कि आरेख बनाया जाना है उस आ, उसे उसके संपर्क में स्थित वस्तुओं से अलग करके केवल उस वस्तु को आरेख करें। कि हमने सबसे पहले क्या किया था, बस का बनाना था तो बस को सबसे अलग कर लिया था, ऐसे पिंड बना लिया था, ठीक है। तो जिसका बनाना है हम लोगों को उसको सबसे अलग करके पॉइंट बना दो, ठीक है। वस्तु के भार की क्रिया रेखा उसके गुरुत्वाकर्षण केंद्र से ऊर्ध्वाधर नीचे की ओर होगी। तो जो हम लोगों ने भार कैसे बनाया था, केंद्र से ऊर्ध्वाधर नीचे की ओर तरफ हमने एमजी बना लिया था, भार बना लिया था, हाँ या ना, बिल्कुल सर। अन्य वस्तुएं जो कि मुक्त पिंड आरेख बनाए जाने वाली वस्तुओं के संपर्क में होती हैं, सामान्यतः प्रतिक्रिया बल वस्तु के तल के अभिलंबवत ही लगेगी। हमने कहा वो प्रतिक्रिया बल कैसे लग रही थी, तल के लंबवत ऊपर की तरफ लग रही थी, हमने बता दिया कि सर ऊपर की तरफ रिएक्शन फोर्स लग रहा है, हाँ या ना, ओके सर। कब्जे, पिन आदि पर प्रतिक्रिया बल अविलंबित नहीं होती है। अब हमारी तो बस थी, अगर छोटी छोटी चीज होगी जैसे कब्जा हो गया, पिन हो गया, इन पर प्रतिक्रिया बल नहीं लगती है क्योंकि इनका मास बहुत निग्लेजिबल मान लिया जाता है, ओके। अतः मुक्त पिंड आरेख के लिए चुनी गई वस्तुओं के संपर्क में स्थित अन्य वस्तुओं की प्रतिक्रिया को उचित दिशा में दर्शाया जाना चाहिए। अब इससे रिलेट और भी कुछ अगर यहां पर जुड़ा है, हाँ, जैसे हम लोग ऐसे देखो, ऐसे देखो, ऐसे मान लेते हैं कि जैसे एक सरफेस है, यहां पर एक बॉक्स रखा है, ठीक है सर, इससे जुड़ा हुआ, इससे जुड़ा हुआ एक और सर बॉक्स, इसको दूसरे से लिखते हैं रेड से, हम्म, एक और बॉक्स ऐसे करके इससे ही जुड़ा हुआ एक और बॉक्स ऐसे करके बड़ा सा रखा हुआ है। अब सर इस बॉक्स से एक और बॉक्स जुड़ा हुआ रखा है, एक और बॉक्स रखा हुआ है। अब देखना, अब हम लोग क्या कर रहे हैं, मान लेते हैं इस पर फोर्स लगा रहे हैं। किस पर फोर्स लगा रहे हैं? इस वाले फोर्स, पहले वाले ब्लॉक पर फोर्स लगा रहे हैं। अब कहीं ना कहीं जब फोर्स लगाएंगे तो ये वाला आ, इस पर भी रिएक्शन फोर्स लगाएगा, ये इस पर भी रिएक्शन फोर्स लगाएगा, हाँ है ना, ये भी इस पर भी रिएक्शन फोर्स लगाएगा, ये इस पर भी रिएक्शन फोर्स लगाएगा, और जब हम फोर्स लगाएंगे तो ये वाला फोर्स तीनों पर लगेगा। अब चीज समझ में आई। तो हमें क्या करना है, पहले एक पिंड हमने सबसे पहले किसको चुना, इसको चुना, लेकिन इसके साथ जितने भी जुड़े हैं तो उन पर भी हम लोगों को प्रतिक्रिया बल आ, को उचित दिशा में दर्शाया जाना चाहिए। हाँ या ना, समझ में आया? कोई दिक्कत परेशानी नहीं। आपने एक गेम देखा होगा, शॉर्ट्स में या फिर रील में बहुत होता है कि कार्ड को ऐसे करके लाइन से लगा दिया जाता है और आ, कार्ड को या फिर कॉइन को और मारा जाता है, एक के ऊपर एक के ऊपर गिरते चले जाते हैं। हाँ, कि मैंने एक को एक कार्ड पर फोर्स लगाया, लेकिन धीरे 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 प्रतिक्रिया बल हुआ, कार्ड गिरते चले गए। सेम बस ऐसा ही है, इस पर फोर्स लगाएं, खट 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 ये गिरते चले जाएंगे। हाँ, और कहीं ना कहीं ये भी इस पर लगा रहा है प्रतिक्रिया बल, नॉर्मल फोर्स, ये वाला बल बॉक्स इस पर बल लगा रहा है, तो कहीं ना कहीं ये वाला बॉक्स भी इस पर बल लगा रहा है, नॉर्मल फोर्स। समझ में आया? ओके बेटा, बढ़े आगे की तरफ, सर बढ़ते हैं आगे की तरफ। लास्ट पॉइंट है क्या, यदि वस्तु पर कोई घर्षण बल कार्य कर रहा है तो उसे उचित दिशा में दर्शाए। अभी जैसे हम लोगों ने किया था, घर्षण बल अगर कार्य कर रहा था, M V square upon R के विपरीत दिशा में था घर्षण बल, तो उसको भी उचित दिशा में दर्शाया जाना चाहिए। मतलब कहने का तात्पर्य यह है कि जितने भी बल अगर लग रहे हैं उन सभी बलों को दर्शाया जाना चाहिए। समझ में आया क्या प्यारे बच्चों? अगर इसका स्क्रीनशॉट लेना है तो यहां से स्क्रीनशॉट ले लीजिए, मैं हट जाता हूं जल्दी से और फिर बढ़ते हैं हम लोग आगे की तरफ। ले ले स्क्रीनशॉट, इसका भी स्क्रीनशॉट आप ले लीजिएगा। चलिए ठीक है। और स्टूडेंट्स अब क्या हम लोग पढ़ेंगे सर, फ्री बॉडी डायग्राम। अभी जैसा पढ़ा फ्री बॉडी डायग्राम क्या होता है, हम लोगों ने पढ़ लिया है कि मुक्त पिंड आरेख या फिर बल आरेख तकनीकी की सहायता से न्यूटन की गति विषयक नियमों पर आधारित प्रश्नों का हल काफी सुगम हो जाता है। अगर हम लोग फ्री बॉडी डायग्राम बना लेते हैं तो बहुत आसानी से हम लोग न्यूमेरिकल्स को सॉल्व कर सकते हैं। मुक्त पिंड आरेख एक ऐसा आरेख है जिनमें पिंड जिसकी गति का विश्लेषण किया जाना है, जो बिंदु वस्तु तथा उस पर लग रहे बलों के सदिश प्रकृति को प्राथमिकता दी जाती है। बेटा मुक्त free body free body diagram एक ऐसा डायग्राम है जिसकी मदद से हम लोग आसानी से आ, किसी भी चीज की विशेषता विश्लेषण कर सकते हैं, उसको सॉल्व कर सकते हैं। ठीक है, तो इसको क्या बोलते हैं, फ्री बॉडी डायग्राम बोलते हैं। हाँ या ना, स्क्रीनशॉट लेना है जल्दी से स्क्रीनशॉट ले लेंगे और फिर बढ़ते हैं आगे की तरफ। ले लिया। चलिए प्यारे बच्चों, तो हम लोगों ने यहां पर अपना पूरा कंप्लीट चैप्टर रिवीजन part 2 खत्म कर लिया है और आशा करते हैं कि आपको ये वीडियो बहुत अच्छे से समझ में आई होगी। अगर वीडियो अच्छे से समझ में आई है तो वीडियो को ज्यादा से ज्यादा लाइक करेंगे, शेयर करेंगे, सब्सक्राइब करेंगे और जो चीज आपको नहीं समझ में आया है या फिर किसी में डाउट है तो कमेंट बॉक्स में जरूर बताएंगे, क्योंकि डॉक्टर और मास्टर से कोई बात छुपाई नहीं जाती है। चलिए, ऐसी और इंटरेस्टिंग वीडियोस को देखने के लिए आप विजिट करेंगे Magnet Brains के Hindi medium and English medium के यूट्यूब चैनल पर।
एप्लीकेशन पर एंड वेबसाइट पर। प्यारे बच्चों, Magnet Brains Hindi medium and English medium, CBSE board के साथ साथ UP board, MP board, Delhi board, bihar board and Rajasthan board के साथ साथ वैदिक maths crash course and spoken English की भी क्लासेस प्रोवाइड कराता है, वो भी हाई क्वालिटी ऑफ एजुकेशन के साथ बिल्कुल 100% फ्री में। प्यारे बच्चों, Magnet Brains Hindi medium and English medium e notes and e books की भी फैसिलिटीज प्रोवाइड कराता है, जिनको आप अवेल कर सकते हैं। लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखी है। आपको क्या करना है, वीडियो को ज्यादा से ज्यादा लाइक करना है क्योंकि ये आपका कर्तव्य है, धर्म है। शेयर करना है और चैनल को सब्सक्राइब कर देना है। Facebook, Instagram, Twitter, Telegram and WhatsApp तो आप सभी लोग चलाते ही होंगे, तो जल्दी से यहाँ पर भी फॉलो कर लीजिए क्योंकि यहीं से आपको नई नई अपडेट्स और नोटिफिकेशन मिलती रहती है। मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए हंसते रहें, मुस्कुराते रहें और अपना ख्याल रखें, अपने माता-पिता का ख्याल रखें, नाम रोशन करें। जय हिंद, जय भारत।